Hello everyone, hello everyone, good evening. क्या हाल है यार सभी के? Good evening, good evening, good evening. क्या हाल हैं सभी के? बिल्कुल बिल्कुल स्टार्ट कर दी है। क्या हाल चाल सभी के? I hope सभी लोग बढ़िया होंगे यार, सभी लोगों की पढ़ाई जोर और शोर से चल रही होगी। Good evening everyone, good evening. चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं यार। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एनसीईआरटी में। आज हम लोग कवर करेंगे हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स। पूरा चैप्टर यार इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर कर लेंगे। I hope यार आप लोग एनसीईआरटी लेके आए होगे। ठीक है, एनसीईआरटी आप लोग ले आइए यार, अपनी एनसीईआरटी साथ में लेके बैठो और जैसे जैसे यार जो जो चीज़ें मैं मार्क करते जा रहा हूँ आप वो वो साथ में मार्क करते जाना। कोई अगर डाउट हो तो चैट सेक्शन यार बिंदास ओपन है, डाउट चैप्टर से रिलेटेड ही पूछना। ठीक है, अभी हम लोग चैप्टर से रिलेटेड ही डाउट ले लेंगे। जो भी आप लोगों को डाउट हो वो सारी चीजें आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं बहुत ही बढ़िया हूँ, I hope आप सभी लोग भी बहुत अच्छे होंगे। ठीक है, जो भी डाउट हो यार वो आप सभी लोग चैट सेक्शन में आराम से पूछ लीजिएगा। ऑलराइट, स्टार्ट करें। एनसीईआरटी लेके बैठे हो? एक बार ये बता दो यार फटाफट, एनसीईआरटी लेके बैठे हो? एक बार ये बता दीजिए, एनसीईआरटी लेके बैठे हो ना? ऐसे यार एक एक करके यार सारे चैप्टर कवर कर लेंगे। रात को नौ बजे लाइव आ जाया करेंगे, आपका एक वीडियो में एक चैप्टर बढ़िया तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। और इंपॉर्टेंस यार मैंने बहुत बार बता दी है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी। ठीक है, तो एनसीईआरटी उठा लो यार, एनसीईआरटी उठा लीजिए, अपनी एनसीईआरटी रख लो और जैसे जो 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 चीज़ें मैं मार्क करते जा रहा हूँ वो वो आप लोग करते जाइएगा मार्क। ठीक है, चलो स्टार्ट करें। यस, चलिए चलिए चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलो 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 स्टार्ट करते हैं। ठीक है, सुनते जाओ, बढ़िया कहानी है, मजा आएगा सुनने में, सुनते जाओ और एंजॉय करते जाओ, है ना। देखो क्या है, I hope visible रहेगा, है ना, ये आपको विजिबल है ना, विजिबल है ना, जो भी आपको ये दिख रहा है एनसीईआरटी, I hope यार अच्छे से विजिबल होगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यार ये समझते हैं कि यार ये हेलो एल्केन होते क्या है। सबसे पहले ये समझते हैं हेलो एल्केन होते क्या है। तो देखो क्या बोल रहा है, the replacement of hydrogen atom in an aliphatic और aromatic hydrocarbon by halogen atom result in the formation of alkyl halide, या फिर एल्काइल हैलाइड को ये क्या बोलते हैं, हेलो एल्केन बोलते हैं, या फिर अराइल हैलाइड, अराइल हैलाइड को क्या बोलते हैं, हेलो एरीन बोलते हैं। अभी मैं आपको बताता हूं कि यार हेलो एल्केन क्या होते हैं, हेलो एरीन क्या होते हैं, क्या डिफरेंस है, अभी बेसिकली समझ में आ जाएगा। ठीक है, बोल क्या रहा है, एल्केन ले लो, उसमें से एक हाइड्रोजन हटा दो और उसकी जगह हेलोजन लगा दो, तो वो क्या बन जाएंगे, हेलो एल्केन बन जाएंगे। सही बात है, नाम से ही पता चल रहा है, हेलो एल्केन। एल्केन में एक हेलोजन ऐड कर दो तो वो क्या बन गया, हेलो एल्केन बन गया, करेक्ट। अब देखो यार यहाँ पे कुछ कुछ यार इसने इंपॉर्टेंस बता रखी है हेलो एल्केन्स की, जो कंपाउंड्स बता रखे हैं, जैसे देखो ये बता रखा है, ये chloramphenicol produced by micro organisms is very effective for the treatment of typhoid fever. फिर बोल रहा है जैसे थायरॉक्सिन है, the deficiency of which causes a disease called goitre. तो ये सारे इसने क्या बता रखे हैं यहाँ पे, इसने इंपैक्ट वो बता रखा है, यूज यूजेस बता रखे हैं हेलो एल्केन्स के, ठीक है। जैसे बोल रहा है is used as an antiseptic during surgery, तो ये सारी की सारी चीजें क्या हैं आपकी यूजेस हो गए हेलो एल्केन्स के, करेक्ट। अच्छा और चीज देखो, अब ये क्लासिफिकेशन की बात कर रहा है। क्लासिफिकेशन बहुत ही आसान है। मोनो हेलो एल्केन बोले तो एक ही हेलोजन एटम, ठीक है। डाई हेलो एल्केन बोले तो दो halogen atom, tri halo alkane बोले तो तीन हेलोजन एटम एक मॉलिक्यूल में, तो ट्राई हो जाएगा, ठीक है। अच्छा हेलो एरीन क्या होते हैं, ध्यान से समझना है। हेलो एरीन और हेलो एल्केन में डिफरेंस क्या है ये समझिए। अगर आपका बेंजीन है, ये देखो ये रहा बेंजीन, इससे अगर डायरेक्टली आपका हेलोजन जुड़ा हुआ रहता है तो ये क्या रहता है, हेलो एरीन रहता है। ये क्या रहता है, हेलो एरीन रहता है। और अगर आपका एलिफैटिक है कोई, जैसे आपका ये है C H three C H two, यहां पे X लगा हुआ है, कोई हेलोजन लगा हुआ है, तो ये कौन है आपका, हेलो एल्केन है, ठीक है। तो यहां पे देखो ये क्या बोल रहा है, mono halo arene, halo arene बोल रहा है। तो देखो बेंजीन से डायरेक्टली कनेक्टेड है आपका हेलोजन, और एक ही कनेक्टेड है, एक ही हेलोजन है, तो यहां पे ये क्या हो गया, मोनो वर्ड यूज कर रहे हैं, ठीक है। यहां पे कितने हैं, दो हैं, तो डाई हेलो एरीन, और यहां पे कितने हैं, तीन है, तो ट्राई हेलो एरीन। आई बात समझ में, ये चीज क्लियर है, ठीक है। चलो ऑलराइट, हाँ जी एक सेकंड रुकिए, बिल्कुल बिल्कुल अथर्व। चलो अब ये देखो, अब बोल रहा है और, और क्लासिफिकेशन क्या बता रखा है, और क्लासिफिकेशन बता रखा है वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। तो अगर जो ये हेलोजन है ये जिस कार्बन से जुड़ा है, देखो जिसको मैं रेड मार्क कर रहा हूं, इसकी डिग्री क्या है, इस वाले कार्बन की डिग्री क्या है, वन डिग्री। इस वाले कार्बन की क्या है डिग्री, वन डिग्री है ना, तो ये क्या हो जाएगा, वन डिग्री का हेलो एल्केन हो जाएगा। अब ये वाला जो हेलोजन है किससे जुड़ा हुआ है, इस वाले कार्बन से जुड़ा हुआ है, तो इसकी कितनी डिग्री है, टू डिग्री है, तो ये क्या हो गया, टू डिग्री या फिर सेकेंडरी सेकेंडरी हेलो एल्केन। और ये वाला जो कार्बन है इसकी कितनी डिग्री है, थ्री डिग्री, तो ये क्या हो गया, थ्री डिग्री या फिर टर्शरी हेलो एल्केन। सही है, ये चीज क्लियर है। चलो और देखो, और देखो, यस एक सेकेंड है ना, हाँ देखिए और क्या बात कर रहा है, अलाइलिक की बात कर रहा है। तो हमें पता है यार ये वाला ग्रुप कौन सा होता है, अलाइलिक ग्रुप होता है, C H two double bond C H C H two. ये वाला ग्रुप कौन सा होता है, अलाइलिक। तो इसमें जो ये वाला कार्बन है ना, देखो जिसको मैं ब्लू से मार्क कर रहा हूं, ये वाला, ये वाला कार्बन होता है अलाइलिक कार्बन। और अगर इससे हेलोजन जुड़ा हुआ है तो वो क्या हो जाएगा, अलाइलिक हेलो एल्केन हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही देखो बेंजाइलिक कौन सा होता है, बेंजाइलिक होता है ये, जैसे ये वाला आपका ग्रुप बेंजाइलिक होता है, देखो ये रही बेंजीन, इस पे आपका सी एच टू, ये वाला कौन सा ग्रुप है, बेंजाइलिक ग्रुप। जैसे ये वाला देखो, ये वाला ग्रुप, ये वाला ग्रुप कौन सा है, बेंजाइलिक।
इस पे देखो हेलोजन जुड़ा हुआ है डायरेक्टली, तो ये कौन सा हो गया आपका बेंजाइलिक हेलोएरीन हो गया, हेलो एल्केन हो गया। आ रही है बात समझ में? ठीक है, तो एलाइलिक और बेंजाइलिक में ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब देखो क्या बोल रहा है, जैसे विनाइलिक की बात कर रहा है, विनाइलिक कौन सा ग्रुप रहता है, C H two double bond C H, ये ये कौन सा ग्रुप रहता है, विनाइलिक। तो देखो यहीं से ये रहा ना, देखो ये रहा डबल बॉन्डेड कार्बन, और यहीं से कौन सा जुड़ा हुआ है आपका, हेलोजन जुड़ा हुआ है, तो ये कौन सा ग्रुप हो गया, विनाइलिक ग्रुप हो गया। ठीक है, और अराइल, अराइल कौन सा होता है, जब बेंजीन से डायरेक्टली जुड़ा हुआ है। डिफरेंस समझ पा रहे हैं आप बेंजाइलिक और अराइलिक, अराइल में डिफरेंस समझ पा रहे हैं? देखो देखो यहां पे बेंजाइलिक कौन सा ग्रुप है, ये वाला ग्रुप आपका बेंजाइलिक है। ठीक है, ये कौन सा ग्रुप है, बेंजाइलिक। और अराइल ग्रुप की बात करूं तो ये वाला ग्रुप है आपका अराइल, जैसे ये आपकी बेंजीन रिंग और डायरेक्टली यहां से अटैचमेंट है, तो ये वाला ग्रुप कौन सा है, अराइल ग्रुप है। तो अलग अलग हो गए ना यार, दोनों अलग अलग हो गए हैं। आ रही है बात समझ में? तो बेंजाइलिक ग्रुप अलग है, अराइल ग्रुप अलग है। ठीक है, यहां तक चीज क्लियर है? ऑलराइट, I hope यहां तक चीज क्लियर हो गई। अच्छा, और देखो नॉमेनक्लेचर बात कर रहा है, नॉमेनक्लेचर तो बहुत ही मक्खन रहता है इसका यार। जैसे ये रहा यार आपका कंपाउंड, तो आप हेलोजन को क्या दोगे, लोएस्ट नंबर देने की कोशिश करोगे, तो वन टू थ्री, तो क्या हो गया ये वन ब्रोमो प्रोपेन हो गया, है ना। अब यहाँ पे आपका क्लोरीन कौन सी पोजीशन पे है, टू पे है, तो टू क्लोरो प्रोपेन हो गया। ये सब तो यार, ये तो नॉमेनक्लेचर तो हम लोग आराम से कर ही लेंगे। ठीक है, जैसे देखो ये वाला कंपाउंड है, ये वाला कंपाउंड है, तो इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, तो वन पे कौन है क्लोरो, टू पे कौन है मिथाइल, मिथाइल, तो टू कॉमा टू डाई मिथाइल हो गया। और कितने की चेन है, तीन की, तो प्रोपेन आ गया, है ना। नॉमेनक्लेचर में यार कोई भी दिक्कत नहीं है, और नॉमेनक्लेचर मैंने आपको आ, वैसे भी पढ़ा रखा है, और यहाँ पे आपको एनसीईआरटी में भी यार हम लोगों ने जब जीओसी कवर करा था तो नॉमेनक्लेचर तो देख लिया था। ठीक है, ऑलराइट, चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये चीज देख लो यार, एक और आपका क्लासिफिकेशन होता है जेम डाइहेलाइड और विसिनल डाइहेलाइड, है ना। तो विसिनल जैसे देखो डाइहेलाइड बोले तो कितने हेलोजन रहेंगे, दो। अगर एक ही कार्बन पे, जैसे देखो ये स्ट्रक्चर है C H three C H, इधर क्लोरीन इधर क्लोरीन, कितने हेलोजन है, दो। क्या दोनों के दोनों हेलोजन एक ही कार्बन पे है, बताओ, दोनों के दोनों हेलोजन एक ही कार्बन पे है, तो ये क्या हो जाएगा आपका जेम, जेम डाइहेलाइड हो जाएगा। और यहां पे हम विसिनल में देखें तो जो दोनों के दोनों हेलोजन है वो कहां है, आसपास वाले कार्बन एटम पे, बाजू बाजू वाले पे, तो इनको हम क्या बोलेंगे, विसिनल बोलेंगे। इनको हम क्या बोलेंगे, विसिनल बोलेंगे। आ रही है बात समझ में? एक ही कार्बन पे है तो जेमिनल या फिर जेम, दो आजू बाजू वाले कार्बन पे है तो विसिनल या फिर वीआईसीबी लिख सकते हो। ठीक है, ठीक है, आप लोग यार अपनी एनसीईआरटी साथ में लेके बैठो, तो जो जो मैं लिखते जा रहा हूं आप लोगों को अगर लगे कि हाँ यार ये आपको लिखना चाहिए तो आप एनसीईआरटी में ही लिख लीजिए, है ना। क्या एक ही जगह हो जाएगा ना यार सारी चीजें, ऐसे हम कितनी नोटबुक बनाएंगे, है ना, और फिर उसको संभालो भैया, वो बहुत टेंशन का काम है, है ना। एक ही जगह एनसीईआरटी में ही लिखता जाओ, जो जो मैं आपको बताते जा रहा हूँ वही बेस्ट है, ठीक है। अब यहाँ पे यार कुछ कुछ आपको कॉमन नेम और ये सब दे रखे हैं, आईयूपीएसी है, ये काफी आसान है, इसको आप देख सकते हैं, ये कोई डिफिकल्ट नहीं है ना। चलो और देखो, अब यहाँ आ जाओ। अच्छा, nature of C X bond, जो कार्बन और हैलोजन के बीच में बॉन्ड है उसकी नेचर की बात कर रहा है। ऑब्वियसली देखो यार यहाँ पे क्या रहेगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस रहेगा, तो कार्बन पे क्या चार्ज आएगा, डेल पॉजिटिव, हैलोजन पे क्या चार्ज आएगा, डेल नेगेटिव, क्योंकि halogen is obviously high high electronegativity, halogen की हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, तो वहां पे चार्ज क्या आएगा, डेल नेगेटिव, कार्बन पे क्या आ चुका है, डेल पॉजिटिव। तो जो बॉन्ड होता है वो कौन सा होता है, पोलर बॉन्ड होता है, सही बात है। बॉन्ड कौन सा रहेगा, पोलर बॉन्ड रहेगा। अब देखो यार यहाँ पे क्या बात कर रखी है, इस टेबल को समझो, इस टेबल से आपको समझ में आ जाएंगी चीजें। देखना जो जो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं वो चीज ध्यान रखना। देखो यहाँ पे कार्बन और फ्लोरीन का बॉन्ड है, carbon chlorine, carbon bromine, carbon iodine. सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कौन सा रहेगा, सबसे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड कौन सा रहेगा, फ्लोरीन के साथ। सबसे खतरनाक बॉन्ड, सबसे मजबूत बॉन्ड किसके साथ बनाएगा, फ्लोरीन के साथ, करेक्ट है। तो देखो फ्लोरीन के साथ जो बॉन्ड एंथैल्पी आई है वो 452, वो हाईएस्ट आई है, और down the group, down the group bond enthalpy decrease करते जा रही है। ये क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है। ये चीज सही है, ये ये चीज तो सही है, बिल्कुल सही है ये। अच्छा, सबसे छोटा बॉन्ड किसके साथ होगा, फ्लोरीन के साथ होगा, क्योंकि फ्लोरीन क्या रहता है, बहुत छोटा रहता है, और कार्बन भी छोटा, तो छोटा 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 बॉन्ड बनेगा। आयोडीन क्या है, बड़ा, तो कार्बन और आयोडीन का बॉन्ड बड़ा बनेगा, सही है। तो देखो सबसे छोटी जो बॉन्ड लेंथ आई है वो फ्लोरीन के साथ ही आई है, और डाउन the group वो क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है। और ये चीज तो हम यार ऐसे भी समझ सकते हैं कि अगर बॉन्ड लेंथ इंक्रीज कर रही है, बॉन्ड लेंथ इंक्रीज कर रही है तो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी डिक्रीज करेगी। ये बात तो सही है, यहां तक चीज क्लियर है। इंपॉर्टेंट बात क्या है, जो अलग बिहेवियर है वो क्या है, डायपोल मूवमेंट पे। तो भैया इसका स्टार मार्क कर लेना, इसको स्टार मार्क कर लेना। इसमें अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें तो आपका डायपोल मूवमेंट सबसे ज्यादा किसका आ रहा है, कार्बन और फ्लोरीन का आ रहा है। कार्बन और फ्लो, कार्बन और क्लोरीन का, सॉरी का, सॉरी कार्बन और क्लोरीन का सबसे ज्यादा डायपोल मूवमेंट आ रहा है, क्योंकि जो आपका डायपोल मूवमेंट होता है वो किस किस पे डिपेंड करता है, a product of charge and distance, इन दोनों पे डिपेंड करता है। तो इन दोनों के, इन दोनों पे डिपेंड करता है, इसलिए ही जो आपका म्यू का, म्यू का जो ऑर्डर आता है वो कार्बन क्लोरीन का सबसे ज्यादा आता है, then carbon fluorine, then carbon bromine and then carbon iodine. ठीक है, ये एक्सेप्शन है यहाँ पे, ये यहाँ पे एक्सेप्शनल बिहेवियर है।
क्योंकि दोनों पे डिपेंड कर रहा है। जो आपका डायपोल मोमेंट होता है it depends on the product of charge and distance. देखो अगर आपसे कोई ये पूछे, ध्यान से सुनना है यार मेरी बात, अगर आपसे ये कोई पूछे कि यार जो सारे के सारे हैलोजेंस हैं उसमें चार्ज कहां पे ज्यादा डेवलप होगा, तो जरा बताना चैट सेक्शन में चार्ज कहां पे ज्यादा डेवलप होगा, ये बताना मेरे को। कोई पूछे कि चार्ज कहां पे डेवलप होगा सबसे ज्यादा, बिल्कुल द्रक्षण, बिल्कुल चार्ज कहां पे सबसे ज्यादा डेवलप होगा, तो बच्चा चार्ज सबसे ज्यादा डेवलप होगा जहां पे सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होगी। तो कहां डेवलप होगा? फ्लोरीन के केस में। कहां डेवलप होगा? फ्लोरीन के केस में होगा। चार्ज सबसे ज्यादा कहां डेवलप होगा? फ्लोरीन के केस में। लेकिन dipole moment is not only charge, dipole moment is product of charge and distance. तो उन दोनों का प्रोडक्ट किसका ज्यादा आया? क्लोरीन वाले का ज्यादा आया। ये हम लोग यार केमिकल बॉन्डिंग में बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, और मैंने भी यार इस इसी चैनल पे आप लोगों को जब केमिकल बॉन्डिंग पढ़ाई थी तो ये चीज पढ़ाई थी आपको, ठीक है। कोई अगर पूछे कि यार चार्ज कहां ज्यादा है, तो ऑब्वियसली फ्लोरीन के केस में चार्ज ज्यादा है, लेकिन the product of charge and distance वो कहां ज्यादा है? क्लोरीन के केस में ज्यादा है। तो इस डायपोल मोमेंट को ध्यान रखिएगा, जहां पे भी चीजें अलग हो जाती है ना थोड़ा, जब एक्सेप्शन आ जाता है, यही क्वेश्चन है यार, यही क्वेश्चन है यार। नॉर्मल ट्रेंड तो यार कोई भी पूछ लेगा और कोई भी सही भी कराएगा। मजा कब आता है एग्जामिनर को क्या कराने में? आपसे गलतियां कराने में मजा आता है, ठीक है। लेकिन गलती नहीं करनी है हमको, इस चीज को अपने एनसीईआरटी में ध्यान रख लीजिएगा, पॉइंट मार्क कर लीजिएगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, method of preparation of haloalkanes. देखो यार अलग अलग तरीके से प्रिपेयर किया जा सकता है। जैसे देखो बोल रहा है the hydroxyl group of an alcohol, जो अल्कोहल पे OH ग्रुप रहता है, is replaced by halogen on reaction with concentrated halogen acid, phosphorus halide, PCl3, PCl5 और थायोनिल क्लोराइड। यहाँ पे देखो एक बात ध्यान ध्यान से सुनने वाली है, इसको अंडरलाइन कर लेना। बोल रहा है थायोनिल क्लोराइड, थायोनिल क्लोराइड क्या रहता है? SOCl2 is preferred because in this reaction alkyl halide formed along with gases SO2 and HCl। देखो ये क्या बोलना चाह रहा है, मैं क्या बोलना चाह रहा हूं यहाँ पे देखो, जैसे ये रहा अल्कोहल, ध्यान से सुनना है, प्लस इसने थायोनिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन कराई, तो ये बनाएगा क्या आपका RCl। तो ये क्या बन चुका है आपका हेलो एल्केन बन गया, प्लस SO2 जो कि एक गैस है, प्लस HCl जो कि एक गैस है। तो इन इस प्रोसेस में थायोनिल क्लोराइड के साथ जब वो रिएक्शन हो रही है तो इस प्रोसेस में क्या बन रहे हैं, दोनों के दोनों गैसेस बन रही हैं। तो वो क्या होंगी, गैसेस तो यार निकल जाएंगी, बताओ गैसेस तो हवा में उड़ जाएंगी, गैसेस हवा में उड़ जाएंगी तो यार ये बताओ क्या प्रोडक्ट प्रोडक्ट उड़ रहे हैं, प्रोडक्ट कम हो रहे हैं। SO2 और HCl क्या है, प्रोडक्ट्स है ना, भले ही बाय प्रोडक्ट्स हैं, है तो प्रोडक्ट्स, तो वो सिस्टम को छोड़ के जा रहे हैं, तो रिएक्शन कहां जाएगी, फॉरवर्ड डायरेक्शन में according to Le Chatelier principle. तो आपका ज्यादा हेलो एल्केन बनेगा, ज्यादा हेलो एल्केन बनेगा, तो ये रिएक्शन प्रेफर करी जाती है। यही बोल रहा है देखो, थायोनिल क्लोराइड वाली रिएक्शन प्रेफर कर रही है, क्यों? क्योंकि जो साथ में जो प्रोडक्ट बन रहे हैं वो कौन से प्रोडक्ट हैं? वो आपके गैसेस प्रोडक्ट हैं, वो आपके गैसियस प्रोडक्ट हैं, ठीक है। तो according to Le Chatelier principle reaction forward में जाती है, आपका हेलो एल्केन ज्यादा बनता है। और देखो और क्या क्या बोल रहा है, जैसे ये बोल रहा है कि यार हम लोग HCl और ZnCl2 के साथ रिएक्शन करा सकते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं लूकस रिएजेंट, चाहो तो यहाँ पे लिख लेना, दिस इज लूकास रिएजेंट, ठीक है। कार्बोकैटायन बनता है इसमें, चाहो तो ये भी लिख लेना कार्बोकैटायन बनता है। तभी देखो यहाँ पे देखो क्या बोल रखा है, थ्री डिग्री की सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी होगी, देन टू डिग्री की, देन वन डिग्री की, क्योंकि कार्बोकैटायन सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा होता है, थ्री डिग्री वाला, उसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी, फिर टू डिग्री की, फिर वन डिग्री की। अब देखो यहाँ पे जैसे रिएक्शन बता रखी है, या देखो हो, सब रिएक्शन में क्या हो रहा है, ये जो अल्कोहल का OH है, देखो ये जो अल्कोहल का OH है ये निकल रहा है, टाटा बाय बाय बोल के जा रहा है, और उसकी जगह ये क्लोरीन ऐड हो गया, तो क्या बन गया RCl। ये OH निकला, उसकी जगह Br ऐड हो गया, क्या बन गया RBr। ये क्लोरीन निकला, अब PX3 आपका हेलोजन हो सकता है, क्लोरीन भी हो सकता है, ब्रोमीन भी हो सकता है, ठीक है, वो निकला, आपका हेलोजन जुड़ गया, देखो ये बन गया। आ रही बात समझ में? अब जैसे देखो ये SOCl2 वाला, थायोनिल क्लोराइड वाला, तो देखो क्या बन रहे हैं आपके, SO2 बना और HCl बना, तो ये रिएक्शन प्रेफर करी जाती है, ये वाली रिएक्शन प्रेफर करी जाती है, क्योंकि इसमें बाय प्रोडक्ट्स क्या हैं आपके, गैसेस हैं। तो ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है, ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। अब देखो और क्या बोल रहा है, आप एल्केन से भी बना सकते हो। ये यार ये आप लोगों ने, हम लोगों ने, मतलब आप लोगों ने नहीं, हम लोगों ने ये हाइड्रोकार्बन्स में देखा था, आपका एक हेलोजिनेशन करके रहती है रिएक्शन, हेलोजिनेशन रिएक्शन रहती है, ध्यान है, हेलोजिनेशन रिएक्शन रहती है, जैसे C H four plus C L two in presence of सब एच म्यू, तो ये क्या बनते थे, C H three C L, hydrogen निकलते जाते थे, क्लोरीन ऐड होते जाते थे। याद आ रहा है आपको, याद आ रहा है, ठीक है, ऑलराइट। तो देखो यही सारे इसमें दे रखे हैं, ये रहा आपका एल्केन, इसमें आपने सी एल टू और लाइट लिया, तो देखो आपके ये हेलो एल्केन्स बन रहे हैं। इस रिएक्शन को हम क्या बोल रहे हैं, हेलोजिनेशन भी बोला जाता है। ये आप लोग हाइड्रोकार्बन्स में पढ़ चुके हो, करेक्ट है ना, पढ़ी है ना, है ना, ये चीज हम लोग हाइड्रोकार्बन्स में भी देख चुके हैं, बिल्कुल फ्री रेडिकल मैकेनिज्म रहता है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म रहता है। अच्छा, फ्रॉम एल्कीन्स, ये भी हम लोगों ने हाइड्रोकार्बन्स में पढ़ा है। Addition of hydrogen halide, H X add करा देते हो, कौन सा रूल फॉलो होता है, मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो होता है, मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो होता है, ठीक है। अब जैसे एडिशन ऑफ हेलोजन्स है, तो जैसे आपने देखो बी आर टू ऐड करा दिया, तो ये है बी आर टू, देखो डबल बॉन्ड पे जाके ऐड हो गया, इधर बी आर आ गया, इधर बी आर आ गया। इसको और क्या बोला जाता है, इसको और क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन। इसको और क्या बोला जाता है? टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन भी बोला जाता है। कोई बता सकता है क्यों बोला जाता है? कोई बता सकता है इसे टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन क्यों बोला जाता है? क्यों? क्योंकि ये एल्कीन है, इस पे आप जब ब्रोमीन डालते हो तो bromine is a brown colour की gas, bromine is a brown colour की गैस, और वो ब्राउन कलर की गैस क्या होती है, इस आ, आ, पाई बॉन्ड पे जाके अटैच हो जाती है। तो आपके ब्राउन कलर जो प्रोडक्ट बनता है उसमें ब्राउन कलर डिसअपेयर। तो इसको टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन क्यों बोला जाता है? अगर आपको सपोज करो, अगर आप सपोज करो किसी भी कंपाउंड को आपको चेक करना है कि यार पाई बॉन्ड है या फिर नहीं, तो आप उस पर क्या करना, ब्रोमीन गैस डालना, और जैसे ही अगर ब्रोमीन गैस डालोगे और ब्राउन कलर के वेपर्स डिसअपेयर हो गए, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है, वो ब्रोमीन जाके अटैच हो गई है उस कंपाउंड पे। इसका मतलब क्या है, उस कंपाउंड में क्या था, अनसैचुरेशन था, पाई बॉन्ड था। तो इससे आप टेस्ट कर सकते हो कि whether a compound has a pi bond और नॉट, ठीक है। तो इसको टेस्ट ऑफ अनसैचुरेशन भी बोला जाता है। ऑल राइट, चलो और देखो अभी यार ये है ना, देखो ये एग्जाम्पल्स मैं आपको करवाऊंगा, अभी मैं क्यों नहीं करवा रहा हूं, क्योंकि ये बहुत हल्के टाइप के एग्जाम्पल है, आप ये आराम से कर सकते हो। तो जो आगे के एग्जाम्पल्स आएंगे आपके जो थोड़े से अच्छे वाले हैं वो मैं आपको कवर करवाऊंगा अभी, है ना, अभी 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 कवर कराऊंगा। और देखो और आप कैसे बना सकते हो, हेलोजन एक्सचेंज कर सकते हो। पहली रिएक्शन है फिंकलस्टीन रिएक्शन। इसमें क्या हो रहा है, कोई सा भी आपने हेलोजन लिया, आरसीएल ले सकते हो, आरबीआर ले सकते हो, और एनएआई के साथ कराया, और इसमें आप सॉल्वेंट क्या लेते हो, एसीटोन। सॉल्वेंट क्या लेते हो, एसीटोन। एसीटोन क्या होता है, एसीटोन का स्ट्रक्चर क्या होता है, जैसे स्ट्रक्चर भी कभी दे सकता है, C double bond O C S three, ये C S three C double bond O C S three, ये रहता है एसीटोन का स्ट्रक्चर, ठीक है। ऑलराइट, अच्छा तो अब देखो यहां पे क्या होगा, ये हेलोजन निकलेगा और उसकी जगह कौन आ गया, आयोडीन आ गया। उसकी जगह कौन आया, आयोडीन। अब देखो यहां पे जो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट दे रखा है, और एनसीईआरटी की यार यही दिक्कत है, देखना अभी मैं आपको दिक्कत बताऊं। जैसे इसने यहां पे देखो क्या बोल रखा है, जैसे सपोज करो, यहां देखना, यहां देखना, सपोज करो मैंने आरसीएल ले लेता प्लस एनएआई ले लेता, तो मेरा क्या बनता, आरआई बनता, प्लस क्या बनता मेरा, एनएसीएल बनता, और मैं ब्रोमीन ले लेता तो एनएबीआर बनता। तो वही बोल रहा है कि यार जो एनएसीएल और एनएबीआर बना है वो क्या बनता है, प्रेसिपिटेट बनता है इन ड्राई एसीटोन, क्योंकि मैंने सॉल्वेंट क्या लिया है, एसीटोन लिया है। तो एनएसीएल और एनएबीआर जो बना है वो क्या है, एक तरीके का पीपीटी बनाता है एसीटोन में। It facilitates the forward reaction according to Le Chatelier principle. बस एनसीईआरटी में यही दिक्कत है कि यार एनसीईआरटी क्या करता है, बस इतना सा बोल के निकल लिया, उसको समझाता नहीं है वो। तो यार ये उसके थोड़े से कंस्ट्रेंट्स हैं, तो ये सीरीज आपको उस वही पॉइंट्स को समझने में हेल्प करेगी। अब ये क्या बोल रहा है, जो एनएसीएल और एनएबीआर जो बना, ये क्या बना है, पीपीटी बना है। ये क्या बना है, पीपीटी बना है। तो पीपीटी बना है तो मेरे शेरो ये बताओ वो नीचे जाके सेटल हो गया होगा, नीचे जाके सेटल हो गया होगा, इसका मतलब वो सॉल्यूशन से बाहर निकल गया, मतलब वो रिएक्शन से बाहर निकल गया। रिएक्शन से अगर बाहर निकल गया तो आपका प्रोडक्ट बाहर निकल रहा है ना, NaCl या NaBr क्या है? प्रोडक्ट है। तो प्रोडक्ट बाहर निकल रहा है तो प्रोडक्ट कम हो रहा है, प्रोडक्ट कम हो रहा है तो ली चैटले प्रिंसिपल के हिसाब से रिएक्शन कहां जाएगी? फॉरवर्ड डायरेक्शन में, और आपका आर आई ज्यादा बनेगा, आपका आर आई ज्यादा बनेगा। तो इसीलिए ही एसीटोन लिया जाता है, क्योंकि जो NaCl या फिर जो NaBr बन रहा है वो क्या हो जाए, वो पीपीटी बन जाए, वो नीचे सेटल हो जाए, वो रिएक्शन से बाहर चले जाए, तो रिएक्शन आपकी कहां जाने लग जाए, फॉरवर्ड जाने लग जाए, according to Le Chatelier principle. ये बात क्लियर है? बढ़ जाएं आगे हम लोग, यहां तक चीज सही है। तो ये तो आपके क्या बनाने के काम आए, आयोडाइड बनाने के काम आए। और ऐसे ही अगर आपको फ्लोरीन बनाना है, उसको रिएक्शन को क्या बोल रहे हैं हम, स्वार्ट्स रिएक्शन। उसको हम क्या बोलते हैं, स्वार्ट्स रिएक्शन। तो यहां से जैसे ये ब्रोमीन निकलेगा और यहां से ये फ्लोरीन ऐड हो जाएगा, तो देखो आपका ये फ्लोरीन ऐड हो गया। और इन सबको क्या बोला जाता है, अब ये सारे रिएजेंट्स यूज कर सकते हो, इनको क्या बोला जाता है, फ्लोरिनेटिंग, फ्लोरिनेटिंग रिएजेंट्स। यहां तक कोई भी अगर डाउट हो तो चैट सेक्शन में पूछ लो चैप्टर से रिलेटेड। बाकी जो आपके जनरल डाउट हैं वो मैं एंड में ले लूंगा, कोई भी डाउट हो यहां तक तो पूछ लीजिए। हाँ, एसीटोन पिछले जो फिंकलस्टीन थी, एसीटोन एक मीडियम, एक सॉल्वेंट की तरह काम कर रहा है जिसमें आपका NaCl और NaBr soluble नहीं होते हैं। ठीक है, यहां तक कोई भी दिक्कत तो पूछ लो, नहीं तो बोलो कि आगे बढ़ जाओ, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ जाएं, है ना। अभी यार, अभी आप लोग चैप्टर से रिलेटेड ही डाउट पूछो यार, जो भी जनरल डाउट है वो यार मैं आपके एंड में ले लूंगा, है ना, वो मैं एंड में ले लूंगा। अभी तक जितना कुछ है उसके आप डाउट पूछ लीजिए मेरे से। बढ़ जाऊं आगे, <clears throat> ठीक है, नो दिक्कत। चलिए चलो नेक्स्ट क्या बोल रहा है, preparation of haloarenes. Haloarenes आप कैसे बना सकते हो, जैसे ये रहा यार आपका टूलिन, इसमें आप लोगों ने क्या डाला, इसमें आप लोगों ने क्या डाला, कोई हेलोजन डाला, तो वो देखो हेलोजन जाके ऐड हो गया, हेलोजन जाके ऐड हो गया है। ठीक है, this is what electrophilic substitution. ये क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है। ये कौन सी रिएक्शन है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन है। ठीक है, चलो और देखो, और देखो और क्या बोल रहा है, आप ये अमीन से भी बना सकते हो। देखो क्या बोल रहा है, when a primary primary aromatic amine is dissolved in cold aqueous mineral acid. देखो जैसे क्या बोल रहा है, ये आपने एनिलीन लिया है, इसमें आपने किसके साथ रिएक्शन कराई है, NaNO2 plus HX। इसको इसकी जगह और क्या लिखा हुआ मिल सकता है आपको, HNO2 भी लिखा हुआ मिल सकता है, एक ही बात है, HNO2 लिखा हुआ हो, HNO2 लिखा हुआ हो, या फिर NaNO2 और HX लिखा हुआ हो, एक ही बात है। आपके क्या बन जाते हैं, डाइजोनियम सॉल्ट बन जाते हैं। ये जो ये है ना, ये ये जो बना है इसको हम क्या बोलते हैं, डाइजोनियम सॉल्ट। अब इस डाइजोनियम सॉल्ट में आपने जैसे ही Cu2X2 डाला तो आपका इधर हेलोजन डेवलप हो जाता है। इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, सैंडमेयर रिएक्शन।
इसको क्या बोला जाता है, सैंडमेयर रिएक्शन बोला जाता है, ठीक है। और उधर ही जैसे आपने देखो हेलोजन की जगह आपने कोई जैसे दूसरा हेलोजन ले लिया, आयोडीन ले लिया, के आई लिया, ये के आई, तो यहाँ पे जाके कौन जुड़ गया, देखो आयोडीन जुड़ गया, यहाँ पे जाके कौन जुड़ गया, आयोडीन जुड़ गया, ठीक है। तो ऐसे आपके आ, जो आपके अराइल अमीन वो है, अराइल आ, ये हेलो एरीन्स है ना, वो आपके बनाए जा सकते हैं, ठीक है। यहां तक चीज सही है। चलो और देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात कर रहा है यार, तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में देखो इसने मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है, ध्यान रखना जो बॉइलिंग पॉइंट रहता है वो किस पे डिपेंड करता है, बॉइलिंग पॉइंट किस पे डिपेंड करता है, बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा किस पे डिपेंड करता है आपका, दो फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। एक तो रहता है मॉलिक्यूलर मास, एक रहता है मॉलिक्यूलर मास, मॉलिक्यूलर मास से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है, ठीक है। और, और आपका जो बॉइलिंग पॉइंट रहता है that is inversely proportional to branching, inversely proportional to branching, inversely proportional to branching, इन दोनों पे डिपेंड करता है, इन दोनों पे डिपेंड करता है। नहीं विवेक, नहीं, वो चीज नहीं हो सकती है, वहां पे फिक्स्ड हेलोजन्स हैं आपके, ठीक है। ऑलराइट, तो देखो यही बोल रहा है, जैसे देखो यहाँ पे ये बोल रहा है for the same alkyl group the boiling point of alkyl halide decreases in the order R I, R B R, R C L, R F, क्योंकि आर आई है जो उसका मास क्या रहेगा, सबसे ज्यादा रहेगा, उसका बॉइलिंग पॉइंट भी सबसे ज्यादा। आर एफ का मास सबसे कम तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी सबसे कम, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे इन्होंने सेम मास ले रखा है, ये सब कौन है, आइसोमर है। ध्यान से देखो, ध्यान से देखो तो सब कौन है, आइसोमर है। तो जितनी ज्यादा ब्रांचिंग, जितनी ज्यादा ब्रांचिंग आपकी उतना ही कम बॉइलिंग पॉइंट। तो सबसे ज्यादा देखो ब्रांचिंग कहां पे है, सबसे ज्यादा ब्रांचिंग कहां पे है, यहां पे है ना, देखो ना सबसे ज्यादा ब्रांचिंग कहां है, यहां पे, तो उसका बॉइलिंग पॉइंट क्या है, सबसे कम, ठीक है। तो ब्रांचिंग से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मॉलिक्यूलर मास से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये ऑर्थो पैरा के बता रखे हैं इसने, ऑर्थो पैरा के बता रखे हैं यहाँ पे यार, ये चीज देखो, ये चीज देखिए, बॉइलिंग पॉइंट अगर हम कंपेयर करें, बॉइलिंग पॉइंट अगर हम कंपेयर करें तो देखो आपका क्या ऑर्डर आ रहा है, ऑर्थो का सबसे ज्यादा है। बॉइलिंग पॉइंट अगर हम कंपेयर करें, देखो ऑर्थो का सबसे ज्यादा है, फिर आपका देखो किसका है 446 और 448, फिर किसका है पैरा का, और सबसे कम किसका है मेटा का। लेकिन मेल्टिंग पॉइंट आप देखो, मेल्टिंग पॉइंट देखो तो देखो मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा किसका है, मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा किसका है, आपका पैरा का है। पैरा का आपका मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा है, then आपका ऑर्थो है, और मेटा तो सबसे कम ही है। यहां पे पैरा का मेल्टिंग पॉइंट सबसे ज्यादा क्यों हो जाता है, सबसे ज्यादा क्यों हो जाता है, अगर कोई पूछे तो उसका आंसर क्या है, सिमेट्री। उसका आंसर क्या है, सिमेट्री। पैरा में क्या होता है, डायरेक्टली अपोजिट अपोजिट साइड में आ जाते हैं, एकदम डायरेक्टली अपोजिट होते हैं, तो उनकी सिमेट्री, उनकी पैकिंग बहुत अच्छे से हो पाती है, बहुत बढ़िया तरीके से पैक हो पाते हैं वो, ठीक है। और पैकिंग अगर अच्छी होती है तो आपका मेल्टिंग पॉइंट इंक्रीज कर जाता है, तो मेल्टिंग पॉइंट आपका पैरा का सबसे बेस्ट रहता है।
ठीक है, ये चीज क्लियर है। सॉल्युबिलिटी की, सॉल्युबिलिटी की बात करें तो बोल रहा है the haloalkanes are very slightly soluble in water. ज्यादा सॉल्युबल नहीं होते, लेकिन हल्के फुल्के सॉल्युबल इसलिए होते हैं क्योंकि पोलर कंपाउंड्स है ना। आपका जो वाटर है that is a polar solvent, और जो आपका हेलो एल्केन है वो भी एक पोलर कंपाउंड है। तो पोलर पोलर थोड़े बहुत सॉल्युबल है, बहुत ज्यादा भी नहीं है, थोड़े बहुत सॉल्युबल है ये, थोड़े बहुत सॉल्युबल है। ठीक है, ठीक है, चलो अब यार केमिकल रिएक्शंस पे आ जाओ। ये यहां से इंपॉर्टेंट है चीजें, यहां से इंपॉर्टेंट है चीजें, केमिकल रिएक्शंस पे आ जाओ। ऑर्थो का सब ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट इसलिए होता है क्योंकि वहां पे डायपोल मोमेंट सबसे ज्यादा रहता है। ऑर्थो वाले का देखो आपको बताऊं, यहाँ पे जो ऑर्थो वाला है इसका सबसे ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट क्यों है? क्योंकि इसका डायपोल मोमेंट मैक्सिमम रहता है। जो आपका डायपोल मोमेंट रहता है वो इसका मैक्सिमम रहता है, इसलिए इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा है। ठीक है, अब देखें केमिकल रिएक्शंस। चलो केमिकल रिएक्शंस देखते हैं हम। सबसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट केमिकल रिएक्शंस आपके हेलो एल्केन या हेलो एरीन की कौन सी होती है? Nucleophilic substitution reaction. Nucleophilic substitution reaction देखो इसमें क्या होता है, क्या होता है, ये रहा आपका हेलो एल्केन, ये Nu माइनस, ये क्या है आपका न्यूक्लियोफाइल, ये आया हेलो एल्केन पे। देखो इस कार्बन पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है ना, डेल पॉजिटिव, तो इसने इधर अटैक किया और इसके साथ ये बॉन्ड बना दिया और X minus आपका चले गया। तो इसको आप न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्यों बोल रहे हो? क्योंकि Nu माइनस एक न्यूक्लियोफाइल है, उसने X माइनस, ये भी क्या है न्यूक्लियोफाइल, दूसरे न्यूक्लियोफाइल को सब्स्टिट्यूट कर दिया है, इसलिए इसे हम क्या बोल रहे हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। एक न्यूक्लियोफाइल ने दूसरे न्यूक्लियोफाइल को सब्स्टिट्यूट कर दिया है। ठीक है, अब देखो यहां पे इस टेबल में बता रखा है भाई ने कि कौन कौन से आपके न्यूक्लियोफाइल हो सकते हैं। आपका OH माइनस न्यूक्लियोफाइल हो सकता है। देखो न्यूक्लियोफाइल नेगेटिवली चार्ज भी हो सकते हैं एज वेल एज न्यूट्रल भी हो सकते हैं, ये चीज आपको समझनी पड़ेगी, है ना। उनके पास क्या होने चाहिए, लोन पेयर। देखो ये नेगेटिवली चार्ज है, ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर सकता है। यहाँ पे इसके पास क्या है, लोन पेयर है, ये भी आपका न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर सकता है। ये सब क्या है, न्यूक्लियोफाइल ले रखे हैं इसने, और इससे इसने सारे के सारे ये प्रोडक्ट बना रखे हैं, न्यूक्लियोफाइल जोड़ रखा है। यहां पे जो आपकी इंपॉर्टेंट बात होती है वो यहां पे होती है। देखो एक ये चीज जिसको मैं ब्लू से ले रहा हूं, एक ये चीज और एक ये चीज, एक ये और एक ये, ये जो चार आपके सब्सटेंसेस हैं, जो चार आपके न्यूक्लियोफाइल हैं, ये थोड़ा सा इधर हमको समझने की जरूरत है, है ना, थोड़ा सा इधर हमको समझने की जरूरत है। भाई ने नहीं समझाया, एनसीईआरटी में इतना कुछ समझाया नहीं है। देखो मैं बताता हूं आपको, मैं बताता हूं। जैसे देखो एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल्स क्या होते हैं, जैसे आपका सी एन माइनस है, है ना, सी एन माइनस, ये आपका एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल है। क्यों? क्योंकि ये अटैक कार्बन के एंड से भी कर सकता है और नाइट्रोजन के एंड से भी कर सकता है, दोनों एंड से ये अटैक कर सकता है, इसलिए ये कौन है, एम्बिडेंटेट न्यूक्लियोफाइल है। ठीक है, अब देखो यहां पे देखो क्या बोल रहा है, यहां पे सुनो इस एग्जाम्पल को देखो। Haloalkanes react with KCN To form alkyl cyanides as the main product, while AgCN form isocyanide as the chief product. Why? Explain करो, ध्यान से सुनना है। यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, आपने कोई सा भी हेलोजन हेलो एल्केन ले लिया, सपोज करो आरसीएल ले लिया, अब आपने उसको केसीएन के साथ रिएक्शन कराई, किसके साथ? केसीएन के साथ। तो केसीएन का मतलब क्या है? K plus और CN minus. CN minus पे कार्बन पे नेगेटिव चार्ज होता है, CN minus में कार्बन पे नेगेटिव चार्ज होता है। अब बताओ अगर ये साइनाइड इसके साथ रिएक्शन करेगा तो कहां से अटैक करेगा? आपका कार्बन है और नाइट्रोजन है, दोनों अटैक कर सकते हैं। अटैक कौन करेगा? कार्बन करेगा। क्यों? क्योंकि उसके पास क्या है? नेगेटिवली चार्ज्ड है, उसके पास ज्यादा चार्ज डेंसिटी है, तो वो अटैक करेगा। यहां से देखो आपका कार्बन के एंड से अटैक होएगा तो आपका क्या बनेगा? आर सी एन बना और आपका C L minus tata bye bye बोल के निकल लिया। ये क्या बने हैं आपके? साइनाइड्स। ये क्या बने हैं? Cyanide. Why? Because KCN was ionic compound, KCN was ionic. Similarly आप बात करो एजीसीएन की, एजीसीएन की, एजीसीएन क्या रहता है? कोवलेंट रहता है। क्या रहता है? कोवलेंट। इसका जो आपका ये रहता है स्ट्रक्चर, ऐसा स्ट्रक्चर रहता है इसका, ऐसा स्ट्रक्चर है। अब बताओ कार्बन बेचारे के पास कोई लोन पेयर है क्या? चार बॉन्ड बना के बैठा है भैया, कोई भी लोन पेयर नहीं है। लेकिन नाइट्रोजन बोल रहा है हमारे पास तो लोन पेयर है, हम नाइट्रोजन के एंड से तो अटैक कर सकते हैं। तो अगेन आपका आरसीएल आया, ठीक है, प्लस आपका एजीसीएन आया। अब इस बार अटैक कौन करेगा? कार्बन नहीं कर सकता क्योंकि कार्बन के पास लोन पेयर नहीं है। अटैक कौन करेगा? नाइट्रोजन करेगा। और बनेगा क्या आपका? आर एन सी बनेगा। अब मैंने एन से अटैक करवाया तो मैंने एन सी लिखा है, प्लस एजीसीएल बन जाएगा, उसको तो छोड़ो, वो तो बाय प्रोडक्ट है। तो ये कौन बना है? ये कौन है? ये आइसोसाइनाइड है। अगर कार्बन के एंड से जुड़ते हो तो आप साइनाइड कहलाते हो, नाइट्रोजन के एंड से जुड़ते हो तो आप आइसोसाइनाइड कहलाते हो। तो यही बातें कर रखी हैं। तो इसका एक्सप्लेनेशन क्या है इस एग्जाम्पल का? वाई ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो केसीएन है that is ionic, तो वहां पे कार्बन अटैक कर रहा है, लेकिन एजीसीएन is covalent, तो कार्बन अटैक नहीं कर सकता, तो वहां पे नाइट्रोजन अटैक कर रहा है और आइसोसाइनाइड बन रहा है। ठीक है, ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है। मैं ये नहीं पूछ रहा, मैं ये नहीं बोल रहा कि आपसे बोर्ड्स में ही पूछेगा या सब्जेक्टिव में ही पूछा जा सकता है। यार ये neet और जेई में भी तो आ सकता है, आपके चार ऑप्शन दे सकता है। बिल्कुल क्लियर हो गई है ये चीज। तो ये चीज समझने वाली बात थी। और सेम देखो यही बोल रहा है, similarly nitrite ion also represents an ambidentate nucleophile.
जो आपका NO2 है, NO2 minus, वो भी एम्बिडेंटेड होता है, तो उसमें भी ऑक्सीजन एंड से भी अटैक हो सकता है, नाइट्रोजन एंड से भी अटैक हो सकता है, ठीक है। देखो ये रहा, ये रहा द लिंकेज थ्रू ऑक्सीजन, अगर ऑक्सीजन अटैक करेगा तो वो बनाएगा नाइट्राइट्स। सुन लो यहाँ पे, है ना, ये देख लो, the linkage through oxygen results in nitrites, while अगर नाइट्रोजन अटैक करेगा तो क्या बनाएगा, नाइट्रो एल्केन्स। सेम बात है, ऊपर कार्बन कर रहा था तो साइनाइड्स, नाइट्रोजन कर रहा था तो आइसोसाइनाइड्स, ठीक है। नीचे वाले में ऑक्सीजन कर रहा है तो नाइट्राइट्स, नाइट्रोजन कर रहा है तो नाइट्रो एल्केन्स, ठीक है। मैं एक एक चीज को यार दो दो तीन तीन बार रिपीट कर रहा हूं ताकि खोपड़ी में घुस जाए आपके, ठीक है। चलो अच्छा, अब देखो यार यहाँ पे कुछ उन्होंने मैकेनिज्म बता रखे हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के, यहाँ पे इन्होंने मैकेनिज्म बता रखे हैं। पहला कौन सा बता रहा है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन बायमोलिकुलर, SN2 बोल रहा है। यहाँ पे जो जो मैं चीज मार्क करते जाऊं वो वो आप मार्क करते जाना, देखो वो मार्क करते जाना। देखो क्या बोल रहा है, it is a second order kinetics. Order क्या है इसका, सेकंड ऑर्डर है। कितना ऑर्डर है, सेकंड ऑर्डर है। और क्या बोल रहा है, that is the rate depends upon the concentration of both the reactant. यहाँ पे बोथ द रिएक्टेंट का मतलब क्या है ये समझो पहले। बोथ द रिएक्टेंट का मतलब है आपका एल्काइल हैलाइड प्लस न्यूक्लियोफाइल। जो बोल रहा है ना दोनों के कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड करेगा, वो दोनों कौन है, एल्काइल हैलाइड भी है और न्यूक्लियोफाइल भी है, दोनों की कॉन्सेंट्रेशन पे डिपेंड करता है। It is a bimolecular reaction, ठीक है। देखो ये रहा आपका न्यूक्लियोफाइल आया, ये रहा आपका हेलो एल्केन, ठीक है। ये आपकी बनती है ट्रांजिशन स्टेट, SN2 में क्या बनती है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है, और ये आपका OH जुड़ जाता है और आपका Cl minus bye bye tata बोल के निकल लेता है, ठीक है। अच्छा, जो SN2 रहती है it is a single step process, ये चीज लिख लो यहां पे, है ना, it is a single step process. एक ही स्टेप में आपका न्यूक्लियोफाइल आता है और आपका हेलोजन बाहर निकल जाता है, हेलोजन बाहर निकल जाता है, ठीक है। ये इसने बढ़िया बढ़िया डायग्राम बना रखे हैं भाई ने, ऑलराइट, ये इसने डायग्राम बना रखे हैं, ठीक है। अच्छा अब देखो, देखो ये देखो, ये जैसे यहाँ पे बता रखा है इसने, देखो सिंगल स्टेप है, बिल्कुल ये चीजें मैंने बता दी, कोई भी इंटरमीडिएट नहीं बनता है, इंटरमीडिएट नहीं बनता है, क्या बनती है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है, लेकिन इंटरमीडिएट नहीं बनता है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है, ठीक है। देखो ये बोल रहा है जैसा ये हो रहा है, as this happens the three carbon hydrogen bonds of the substrate start moving away from the attacking nucleophile, मतलब वो दूर जाते जाते हैं और आपका ट्रांजिशन स्टेट बन जाती है। देखो बोल रहा है in transition state all the three CH bonds are in the same plane and the attacking and the leaving nucleophiles are partially attached to the carbon. क्या बोलना चाह रहा है, यहां पे आओ, ये जो ये है, ये है आपकी ट्रांजिशन स्टेट, इसमें ये बोल रहा है ये कार्बन और ये तीन हाइड्रोजन छोटे छोटे, ये तो सेम प्लेन में है और बढ़िया तरीके से बॉन्ड बनाए हुए हैं। और जो आपके बाकी ये दो हैं, ये, ये वाला जो येलो से मार्क कर रहा हूं और ये वाला, ये कौन से बॉन्ड्स हैं? पार्शियल बॉन्ड्स हैं। ये कौन से बॉन्ड हैं आपके? पार्शियल बॉन्ड हैं, ठीक है, ठीक है, ये चीज क्लियर है। अच्छा, यहां पे देखो और क्या बोल रहा है, इन्वर्जन हो रहा है, इन्वर्जन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हो रहा है। इन्वर्जन क्यों हो रहा है कॉन्फ़िगरेशन का? ध्यान से अगर आप देखो, जैसे देखो इसको देखो, इसको देखो, ये OH आया, रेड कलर ले लेते हैं, ये देखो ये OH आया, इसने अटैक किया, तो देखो आपका जो हाइड्रोजन पहले लेफ्ट साइड दे वो इन्वर्ट होके कहां चलेगा, राइट साइड। देखो यार तीन हाइड्रोजन लेफ्ट साइड दे रिएक्टेंट में, प्रोडक्ट में कहां चलेगा, राइट साइड में। तो ये क्या हो रहा है, इन्वर्जन हो रहा है, पूरा का पूरा इन्वर्ट कर रहा है मॉलिक्यूल, इसको क्या बोलेंगे, इन्वर्जन बोलेंगे, ठीक है। और इसका एक और नाम होता है वॉल्डन इन्वर्जन। क्या रहता है इसका, वॉल्डन इन्वर्जन भी रहता है नाम, वॉल्डन इन्वर्जन भी इसे हम लोग बोलते हैं, ठीक है। चलो कॉन्फ़िगरेशन के बारे में भी थोड़ी देर में बात करेंगे, जब आपका ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म इंट्रोड्यूस करेगा ये, तब हम लोग इसके बारे में भी बात करते हैं, बिल्कुल, ठीक है। अच्छा और देखो अब यहाँ पे ये रिएक्टिविटी के बारे में बात कर रहा है, रिएक्टिविटी के बारे में बात कर रहा है। देखो tertiary halides are the least reactive because bulky groups hinder the approaching nucleophiles. तो जो आपकी रिएक्टिविटी ऑर्डर रहता है SN2 का, जो SN2 का रिएक्टिविटी ऑर्डर है वो किस पे डिपेंड करता है, स्टेरिक पे। किस पे डिपेंड करता है, स्टेरिक पे। स्टेरिक क्या होती है, भीड़ भाड़। स्टेरिक क्या होती है, भीड़ भाड़ को हम लोग स्टेरिक बोलते हैं। तो स्टेरिक देखो सबसे ज्यादा कहां होती है, 3 डिग्री में। देखो बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स हैं, C S three, C S three, C S three, तो यहां पे न्यूक्लियोफाइल अटैक करना मुश्किल हो जाएगा। तो आपकी जो आ, रेट ऑफ रिएक्शन है वो क्या हो जाती है, सबसे कम हो जाती है। तो आपके मिथाइल की रेट ऑफ रिएक्शन सबसे ज्यादा, फिर 1 डिग्री की, फिर 2 डिग्री की, फिर 3 डिग्री की। तो ये रहा आपका ऑर्डर। किसका ये ऑर्डर, SN2 का। किसका ये ऑर्डर, SN2 का, ठीक है। अच्छा एक और आपकी क्या रहती है जो मैकेनिज्म है, एक और है आपका मैकेनिज्म, SN1 का भी मैकेनिज्म होता है। SN1 क्या होता है, पहले ये बात ये समझो। SN1 क्या है, it is a 2 step process. कितने स्टेप का प्रोसेस है, 2 स्टेप का ये प्रोसेस है, ठीक है। ध्यान से देखना, पहले स्टेप में क्या हुआ, आपका जो हेलो एल्केन था, है ना, आपका जो हेलो एल्केन था, कार्बन और हेलोजन के बीच में बॉन्ड टूटता है। तो ये देखो बी आर माइनस निकल लिया और ये क्या बन गया आपका, ये कौन है, कार्बोकैटायन। तो आपका ये क्या बन रहा है, एक तरीके से रिएक्शन इंटरमीडिएट बन रहा है, सही है। पहले स्टेप में क्या हुआ, रिएक्शन इंटरमीडिएट बना। दूसरे स्टेप में क्या होता है, अब OH माइनस आयन आके जुड़ जाता है इसको, ठीक है। ये जो पहला स्टेप रहता है ये क्या रहता है, आरडीएस, स्लोएस्ट स्टेप है आपका पहला वाला। पहला वाला जो स्टेप है वो क्या है, स्लोएस्ट स्टेप है इसमें, ठीक है। तो it is a 2 step process और इसमें इंटरमीडिएट बन रहा है। SN2 जो था उसमें इंटरमीडिएट नहीं बन रहा था, लेकिन इसमें इंटरमीडिएट बन रहा है, ठीक है। अच्छा यहां पे देखो अब ये क्या बोल रहा है, अब यार हमें इतना पता है कि अगर इंटरमीडिएट स्टेबल होगा तो रेट ऑफ रिएक्शन बताओ क्या होती है, बताओ चैट सेक्शन में। अगर इंटरमीडिएट ज्यादा है तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होती है, ज्यादा या कम? ज्यादा होती है। अगर इंटरमीडिएट स्टेबल बन रहा है तो रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा होती है। और सबसे ज्यादा इंटरमीडिएट स्टेबल कौन सा होता है? थ्री डिग्री का। देखो यही बोल रहा है, in case of alkyl halide three degree alkyl halides undergo S N one reaction very fast. क्यों? Because of the high stability of three degree carbocation. जो कार्बोकैटायन है थ्री डिग्री के वो सबसे ज्यादा स्टेबल होते हैं, तो सबसे ज्यादा जो रिएक्टिव रहेंगे वो थ्री डिग्री के ही एल्काइल हैलाइड रहेंगे। अब भाई बोल रहा है सम अप अगर हम कर दें तो three degree halide, secondary halide और प्राइमरी हैलाइड, तो प्राइमरी का एस एन टू सबसे ज्यादा है और एस एन वन कम है। जैसे देखो अगर एस एन टू की अगर मैं रिएक्शन, रेट ऑफ रिएक्शन की बात करूं तो वन डिग्री सबसे ज्यादा, then two degree, then three degree. लेकिन अगर एस एन वन की बात करें तो ऑर्डर उल्टा हो जाता है, थ्री डिग्री सबसे ज्यादा, then two degree, then one degree. आई है बात समझ में? क्यों? क्योंकि यहाँ पे एस एन वन में हम क्या देख रहे हैं, कार्बोकैटायन को देख रहे हैं, और कार्बोकैटायन सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा, थ्री डिग्री वाला। ठीक है, ऐसे ही देखो यहाँ पे ये बोल रहा है जो अलाइलिक और बेंजाइलिक हैलाइड्स हैं show high reactivity towards S N one. क्यों? क्योंकि उनका जो कार्बोकैटायन है वो किसके थ्रू स्टेबलाइज है, रेजोनेंस के थ्रू स्टेबलाइज है। तो ये बढ़िया तरीके से शो करेंगे आपका S N one mechanism. S N one में सिंपली क्या देखना है आपको, एस एन वन में क्या देखना है आपको, देखना है कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी। और एस एन टू में क्या देखते हो, स्टेरिक हिंड्रेंस। एस एन टू में क्या देखते हो, स्टेरिक हिंड्रेंस। अच्छा यहां पे देखो ये बोल रहा है, देखो अगर आपका हेलोजन चेंज हो रहा है, आयोडीन, ब्रोमीन, क्लोरीन, फ्लोरीन, तो सबसे ज्यादा जो रिएक्टिव रहेंगे वो कौन से रहते हैं, आयोडीन वाले रहते हैं। और सबसे कम कौन, फ्लोरीन वाले। क्यों? क्योंकि आयोडीन वाला बढ़िया तरीके से छोड़ जाता है। Iodine is best leaving group. अगर लीविंग ग्रुप की हम बात करें, लीविंग ग्रुप की अगर हम बात करें तो आपका आई माइनस सबसे अच्छा लीविंग ग्रुप रहता है, then B R minus, then C L minus, और सबसे खराब लीविंग ग्रुप कौन सा होता है, एफ माइनस, एफ माइनस। जैसे देखो ये एग्जाम्पल देखो, in which of the following pair of halogen compounds which would undergo S N two mechanism faster. जरा बताना यार, जरा बताना। इस ये एक एग्जाम्पल है एस एन टू कौन सा, और ये वाला एक एग्जाम्पल है। देखो ना यार, ये वाला है जो, ये कौन सा है, वन डिग्री का है, ये वाला कौन सा है, टू डिग्री का है। तो ऑब्वियसली एस एन टू में कौन बेहतर रहता है, वन डिग्री बेहतर रहेगा। एस एन टू में वन डिग्री वाला बेहतर रहेगा, तो आपका ये वाला एस एन टू जाएगा, ये वाला एस एन टू जाएगा। अब यहां पे देखो ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है। अब कैसे डिफरेंशिएट करूं? अब आप हेलोजन के बेसिस पे डिफरेंशिएट करो, एक में आयोडीन है, एक में क्लोरीन है, तो आयोडीन वाला बेहतर लिविंग ग्रुप, वो ज्यादा बढ़िया तरीके से जा सकता है, तो वो ज्यादा अच्छे से आपकी एस एन टू दिखाएगा।
क्लियर हुई है ये चीज आ गई है समझ में? थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में भैया, कोई डाउट हो तो डाउट पूछ लो, कोई डाउट हो तो डाउट पूछ लो। अब जैसे ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म यहाँ पे बताने वाला है, ये ये जो बात कर रहा है ना, ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की बात कर रहा है। कोई डाउट हो तो डाउट पूछ लो, वरना बोल दो कि हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, बढ़ जाएं आगे, है ना। बस थोड़ी सी देर और ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, शानदार तरीके से एनसीईआरटी कवर हो जाएगी। इंपॉर्टेंट है एनसीईआरटी, फॉलो करना सीरीज, बहुत बहुत हेल्प हेल्प मिलेगी यार। सब बच्चे यार थम्स अप तो दे दो, ठीक है, बढ़े आगे। चलो अब देखो क्या बात कर रहा है। अब बोल रहा है कि यार थोड़ा बहुत ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के बारे में आपको पता होना चाहिए, कुछ कुछ टर्म्स हैं, कुछ कुछ टर्म्स हैं उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। जैसे देखो सबसे पहले बोल रहा है ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या होती है। Optical activity, great great नव नवास ग्रेट। <laughs> चलो देखो सबसे पहले क्या बोल रहा है, ऑप्टिकल एक्टिविटी की बात कर रहा है। देखो एक ये क्या बोल रहा है, अगर आप प्लेन पोलराइज्ड लाइट है, एक लाइट होती है प्लेन पोलराइज्ड लाइट, ठीक है, एक तरीके की लाइट है, उसको अगर आप किसी सॉल्यूशन से पास करते हो, देखो is passed through the solution of certain compounds, जो आपने प्लेन पोलराइज्ड लाइट थी वो आपने किसी सॉल्यूशन से पास करी। अब अब अगर आपका वो जो प्लेन पोलराइज्ड लाइट ऐसी होती है, ध्यान से देखो, यहां पे देखो, मेरी तरफ देखो, ऐसी रहती है प्लेन पोलराइज्ड लाइट, मतलब इसका सर कहां पे है, ऊपर की तरफ है, इसका सर कहां पे है, ऊपर की तरफ है। अब आपने क्या करा, आपने क्या करा, इस प्लेन पोलराइज्ड लाइट को किसी सॉल्यूशन के थ्रू पास कराया, और जब आपने इसको सॉल्यूशन के थ्रू पास कराया तो सपोज करो ये ऐसे घूम गई, रोटेट हो गई, तो इसका मतलब सॉल्यूशन क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव है, चाहे वो क्लॉकवाइज रोटेट करे या फिर वो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करे, रोटेट कर गई इसका मतलब सॉल्यूशन इज ऑप्टिकली एक्टिव। अगर वो रोटेट नहीं करती है, उस सॉल्यूशन से पास करवाया आपने और वो रोटेट नहीं करती है, तो इसका मतलब सॉल्यूशन इज ऑप्टिकली इनएक्टिव। आई है बात समझ में? तो प्लेन पोलराइज्ड लाइट को अगर आपका सॉल्यूशन रोटेट कर पा रहा है in any direction, whether it is in clockwise और whether it is in anti clockwise, तो that means solution is optically active. अगर रोटेट नहीं कर पा रहा है तो it means it is optically inactive. ठीक है, देखो यही बोल रहा है, अगर उसने एक डायरेक्शन में रोटेट करा तो हम उसे डेक्स्ट्रो रोटेटरी बोलते हैं। जैसे देखो, if the compound rotates the plane of plane polarised light to the right, अगर राइट साइड में राइट साइड में रोटेट करा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो हम इसे क्या बोलते हैं, डेक्स्ट्रो रोटेटरी या फिर डी फॉर्म बोलते हैं। अगर उसे एंटी क्लॉकवाइज करा तो हम क्या बोलते हैं उसे, एल फॉर्म या फिर लीवो रोटेटरी।
In either case dextro हो या लीवो हो, उसे हम क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म या फिर ऑप्टिकल, ऑप्टिकली एक्टिव है वो कंपाउंड, ये बोलते हैं हम लोग। क्लियर है? और अगर वो रोटेट नहीं करेगा तो इसका मतलब ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं कर रहा है। यहां तक बात सही है, यहां तक बात सही है। अच्छा अब देखो, अब ये बात कर रहा है कि मॉलिक्यूलर एसिमेट्रिक कब होगा, कायरल कब होगा और इनैंशियोमर कब होगा, इसकी बात कर रहा है। देखो यहां पे ये सारी बात कर रहा है, देखो यहां पे देखो, देखो if all the substituents attached to that carbon are different, अगर किसी कार्बन पे जो भी चार सब्स्टिट्यूएंट अटैच्ड हैं वो सब के सब अगर डिफरेंट होए तो आप उसको क्या बोलोगे, the mirror image of the molecule is not superimposed, और इसको आप क्या बोलोगे, एसिमेट्रिक कार्बन, एसिमेट्रिक कार्बन बोलोगे। मतलब देखो यार पूरा का पूरा फंडा कहां आ जाता है, पूरा का पूरा फंडा आता है आपका आ, अगर जैसे आपका ये दो कंपाउंड है, ध्यान से सुनना है यहाँ पे, ये कोई ए कंपाउंड है, ये कोई बी कंपाउंड है। अगर ए और बी को आपको चेक करना है कि whether they are optical isomer या फिर नॉट, क्या करो, ए को उठाओ और बी के ऊपर ऐसे रख दो, ए और बी को ऐसे रख दो। अगर वो non superimposable mirror images बना रहे हैं तो they are what, optical isomers. ठीक है, अगर वो non superimposable mirror image बना रहे हैं, जैसे देखो ये है, जैसे देखो हाथ की इसने एग्जाम्पल दे रखा है, ये रहा एक हाथ, ये रहा एक हाथ, दूसरे को अगर आप एक दूसरे को ओवरलैप करना चाहोगे तो सुपर इंपोज नहीं हो रहे हैं, देखो नहीं हो रहे ना, मिरर इमेज थोड़ी ना बन रहा है एग्जैक्टली। तो ये क्या है आपके, ऑप्टिकली एक्टिव है, ये क्या है आपके, ऑप्टिकली एक्टिव है। ठीक है, तो अगर non superimposable mirror images बनती है तो उसे हम बोलते हैं ऑप्टिकली एक्टिव। और ऐसे कार्बन एटम, देखो देखो ऐसे कार्बन एटम जिसमें सारे के सारे जो अटैच्ड एटम्स हैं वो अलग अलग हों, जैसे देखो ये है आपका, देखो आपको यहां पे दिखाऊं, जैसे ये कार्बन इधर है सपोज करो ए, इधर है बी, इधर है सी और इधर है डी, और सपोज करो ये ए बी सी डी सब सब अलग अलग हैं, ए बी सी और डी सब अलग अलग हैं, तो ऐसे कार्बन को हम क्या बोलते हैं, देखो ऐसे कार्बन को मैं क्या बोलूंगा, इस वाले कार्बन को मैं क्या बोलूंगा, कायरल, इसको मैं क्या बोलूंगा, कायरल कार्बन बोलूंगा या फिर एसिमेट्रिक कार्बन बोलूंगा, या फिर ऐसा कार्बन है जो super non superimposable mirror image देगा, जिसकी मिरर इमेज सुपर इंपोज नहीं हो सकती, मतलब जो कंपाउंड रहेगा वो ऑप्टिकली एक्टिव रहेगा। देखो यहां पे यही चीजें बोल रहा है, देखो देखो यही चीजें बोल रहा है, the object which are non superimposable on their mirror image, उसको क्या बोलते हैं हम, कायरल, ठीक है, या फिर कायरैलिटी। और, और आपके देखो chiral molecules are optically active, chiral molecules क्या रहते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव, क्योंकि उधर non superimposable mirror image बनती है। यहां तक चीज सही है, यहां तक चीज सही है। अब देखो यहां पे इसने एग्जाम्पल बता रखे हैं, जैसे देखो प्रोपेन टू ऑल है, ध्यान से देना, प्रोपेन टू ऑल है, तो यार ये आपका ऑप्टिकली एक्टिव नहीं दिखा सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो दो सी एच थ्री के जो आपके मॉलिक्यूल्स हैं वो सेम है। मैंने अभी अभी क्या बताया, ऐसा कार्बन जिसके चारों के चारों ग्रुप अलग होंगे वो ऑप्टिकली एक्टिव दिखाएगा, लेकिन आपके प्रोपेन टू ऑल में दो आपके जो ग्रुप्स हैं वो तो सी एच थ्री हैं, तो वो तो क्या हो गए, सेम हो गए, तो वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा, वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। करेक्ट है, ठीक है। देखो यही चीज यहां पे बोल रहा है, देखो propane two ol does not does not contain an asymmetric carbon, मतलब कायरल कार्बन उसके पास नहीं है, as all the four group attached to the tetrahedral carbon are not different, सबके सब डिफरेंट नहीं है। लेकिन उधर ही देखो ब्यूटेन टू ऑल, यहां पे देखो एक सी एच थ्री है, एक सी टू एच फाइव है, एक हाइड्रोजन है और एक ओ एच है। क्या चारों के चारों ग्रुप अलग अलग हैं? क्या चारों के चारों ग्रुप अलग अलग हैं? तो ये जो कार्बन है, ये कौन, ये कार्बन क्या है, कायरल है, कायरल कार्बन है, तो बोले तो ये कौन है आपका, ऑप्टिकली एक्टिव है। देखो यही बोल रहा है, butane two ol has four different chiral groups, इसलिए क्या है, फोर डिफरेंट ग्रुप्स, इसलिए क्या है, कायरल है, इसलिए क्या है, कायरल है। आ रही है बात समझ में, ये चीज क्लियर हुई है, ठीक है। अब देखो इनैंशियोमर क्या होते हैं, इनैंशियोमर क्या होते हैं, the stereoisomers related to each other as non superimposable mirror image are known as enantiomer. देखो यहाँ पे इसने बढ़िया तरीके से इधर समझा रखा है, अभी नीचे आएगा देखना, अभी देखो जैसे ये समझा रखा है, कहाँ गया, हाँ जैसे देखो ये है, जैसे देखो अभी समझाता हूँ ना, ऊपर वाली चीजें भी समझा रहा हूँ, पहले एक बार ये समझ लो आप लोग एनांशियोमर के लिए। जैसे ये आपका कोई कंपाउंड है, ये आपका कोई कंपाउंड है, सपोज करो आपने इसमें वाई ऐड किया, एक्स को हटाया और वाई ऐड किया, तो देखो वाई आपका सपोज करो यहां पे आया राइट साइड में, एक तरफ राइट साइड में है, एक तरफ आपका क्या है, वाई लेफ्ट साइड में। तो ये जो ए और बी होंगे ना, ए और बी, ये क्या होंगे, एनांशियोमर होंगे। ये क्या होंगे, एनांशियोमर होंगे। अगर आपका ए, ए मान लो डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, तो बी क्या होगा, लीवो रोटेटरी। मतलब एक एक डायरेक्शन में रोटेट करे, दूसरा दूसरे डायरेक्शन में रोटेट करे, इनको क्या बोला जाता है, एनांशियोमर बोला जाता है, इनमर बोला जाता है। ठीक है, ठीक है, अभी वापस आएगा तो वापस समझा दूंगा, देखना अभी। अच्छा, और रेसेमिक मिक्सचर किसे बोला जाता है? अगर सपोज करो जैसे ए था, मान लो ये पंद्रह डिग्री से रोटेट करता है, प्लस पंद्रह डिग्री से रोटेट करता है, समझने की कोशिश करना है यहाँ पे। सपोज करो ए कोई सा भी कंपाउंड है वो प्लस पंद्रह डिग्री से रोटेट करता है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, और सपोज करो बी कोई सा भी कंपाउंड है, ये आपका माइनस पंद्रह डिग्री से रोटेट करता है। मैं ए का ले लूं पचास प्रतिशत और बी का भी ले लूं पचास प्रतिशत, तो बताओ क्या मेरे पास नेट रोटेशन कुछ आएगा क्या? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या कोई नेट रोटेशन आएगा क्या?
एक सेकंड रुकिए, शायद स्ट्रीम गड़बड़ा रही है थोड़ी। हाँ बताइए, मैं आपसे पूछ रहा हूं, ए ए कोई कंपाउंड है जो प्लस पंद्रह डिग्री से रोटेट कर रहा है, बी कोई कंपाउंड है जो माइनस पंद्रह डिग्री से रोटेट कर रहा है। आपसे ये पूछ रहा हूं, एक बार थम्स अप दो चैट सेक्शन में, एक बार बताइए स्ट्रीम सही हो चुकी है, एक बार थम्स अप दीजिए चैट सेक्शन में। गुड, चलो ठीक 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 है ठीक है ठीक है, ऑल राइट ऑल राइट, चलो ठीक है। तो ए का अगर यार आपने ए ऐसा कोई कंपाउंड है जो प्लस पंद्रह डिग्री से रोटेट कर रहा है, बी कोई ऐसा कंपाउंड है जो माइनस पंद्रह डिग्री से रोटेट कर रहा है, ए का आपने पचास प्रतिशत लिया है, बी का आपने पचास प्रतिशत लिया है, तो बताइए क्या आपका नेट रोटेशन आएगा? बताओ क्या कोई नेट रोटेशन आएगा? इलॉन मस्क जल्दी ही आएंगे वो। क्या कोई नेट रोटेशन आएगा? नेट रोटेशन नहीं आएगा। ऐसे मिक्सचर को जिसमें आपने 50-50 प्रतिशत दोनों का ले रखा है, ऐसे मिक्सचर को क्या बोला जाता है? रेसेमिक मिक्सचर बोला जाता है। उस, उस, इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? रेसेमाइजेशन। इस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? रेसेमाइजेशन। ठीक है। अच्छा, एक होता है रिटेंशन। रिटेंशन क्या होता है? देखो, retention of configuration is the preservation preservation of the spatial arrangement of bonds to an asymmetric carbon during a chemical reaction or transformation। मतलब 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 जैसे आपका इधर OH था, राइट साइड में OH था, तो आपका जो क्लोरीन लगा वो भी कहां लगा? राइट साइड में ही लगा। तो इसका मतलब क्या है? रिटेंशन ऑफ कॉन्फ़िगरेशन। जिधर से आपका जिधर से आपका OH गया उधर से ही आपका क्लोरीन ऐड हुआ, तो इसको हम क्या बोल रहे हैं? रिटेंशन बोल रहे हैं। ठीक है। अच्छा, इन्वर्जन हम किसे बोल रहे हैं? इन्वर्जन हम इसे बोल रहे हैं जहां से आपका, जैसे देखो ये इन्वर्जन है, ये आपका इन्वर्जन है। कैसे? देखो लेफ्ट साइड पे एक्स था, लेकिन जो आपका वाई जो सब्स्टिट्यूट कराए जिसने, वो कहां पे आया? राइट साइड में। तो इन्वर्ट कर दिया ना भाई ने, भाई ने क्या कर दिया? उल्टा कर दिया। लेफ्ट साइड पे था एक्स, लेकिन वाई कहां अटैच हुआ? राइट साइड में। तो ये क्या है? इन्वर्जन। लेकिन यहां पे लेफ्ट साइड में एक्स था और लेफ्ट साइड में ही वाई गया है, तो ये क्या है? रिटेंशन। आ रही है बात समझ में?
सेम साइड से निकले हो, सेम ही साइड पे जुड़े हो तो इट इज रिटेंशन। एक साइड से निकले हो और दूसरी साइड से आके जुड़े हो तो इट इज इन्वर्जन। और इस ए और बी का जो मिक्सचर आएगा वो क्या आएगा, रेसिमिक मिक्सचर। देखो जैसे यही बोल रखा है, ए क्या है, रिटेंशन, ऐसी जो बी है वो क्या है, इन्वर्जन। और अगर आप ए और बी को इक्वल मात्रा में मिक्स कर दोगे, 50-50 मिक्सचर ले लोगे, तो वो क्या बन जाएगा आपका, रेसिमिक मिक्सचर बन जाएगा और कोई भी रोटेशन नहीं देगा, तो it means it is optically inactive. तो ध्यान रखना है, एनसीईआरटी में नोट कर लो कि जो रेसिमिक मिक्सचर रहता है वो ऑप्टिकली इनएक्टिव रहता है, वो आपका कोई भी रोटेशन नहीं देता है प्लेन पोलराइज्ड लाइट को, ठीक है। अब इसने देखो, अब इसने एस एन वन और एस एन टू को लेके समझाया है, बस फटाफट खत्म होने ही वाला है, थोड़ा सा थोड़ी सी देर और साथ रहो। अब इसने एस एन टू और एस एन वन लेके समझा रखा है इसने, तो देखो जो ये बोल रहा है, ये बोल रहा है एस एन टू मैकेनिज्म में क्या होता है, इन्वर्जन होता है। एस एन टू में क्या होता है, इन्वर्जन होता है, क्योंकि जो आपका न्यूक्लियोफाइल है वो अटैच होता है अपोजिट साइड से, जहां पे हेलोजन जुड़ा है उसकी अपोजिट साइड से अटैच होता है। देखो ना यार यहाँ पे देखो, यहाँ पे हेलोजन राइट साइड में था, जो OH अटैच हुआ वो कहां हुआ, लेफ्ट साइड में, तो यहां क्या हुआ है, इन्वर्जन हुआ है। ये क्या हुआ है, इन्वर्जन हुआ है। और वहीं पे ही जो आपका एस एन वन है, एस एन वन है, उसमें क्या होता है, रेसमाइजेशन होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि एस एन वन में पहला स्टेप क्या होता है, कार्बोकैटायन का बनना होता है। ध्यान से सुनना, ये आपका कौन बन चुका है, कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन की हाइब्रिडाइजेशन बताना, कार्बोकैटायन की हाइब्रिडाइजेशन बताना मेरे को। कार्बोकैटायन की हाइब्रिडाइजेशन है sp2, मतलब ये कौन सा स्ट्रक्चर है, प्लेनर स्ट्रक्चर है। ये क्या स्ट्रक्चर है, प्लेनर। तभी देखो इसने ये जो ये बना रखा है ना ट्रायंगल, इसका मतलब ये है कि ये प्लेनर है। स्ट्रक्चर क्या है, प्लेनर। अब देखो जो OH माइनस अटैक करेगा, सपोज करो आपके इस प्लेन में है आपका कार्बोकैटायन, अब जो OH माइनस अटैक कर सकता है, नीचे से भी अटैक कर सकता है, तो दोनों एंड से अटैक कर सकता है। इसका मतलब आपका इन्वर्जन भी होगा और रिटेंशन भी होगा, बराबर बराबर चीजें आएंगी, बराबर बराबर चीजें आएंगी, तो मतलब आपका क्या बनेगा, रेसिमिक मिक्सचर बनेगा। अरे यार ठीक है, आपका क्या बनेगा, रेसिमिक मिक्सचर बनेगा। क्लियर है? आपका क्या बन जाएगा, रेसिमिक मिक्सचर बन जाएगा। स्ट्रीम दिक्कत दे रही है ना, स्ट्रीम को पता है बड़े टाइम बाद आए हैं हम लोग लाइव पढ़ाने, तो भाई साहब ये दिक्कत दे रहा है थोड़ा आज, नहीं? <laughs> ऑल गुड, तो थम्स अप दे दो एक बार चैट सेक्शन में। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, ठीक है। चलो चलो कोई नहीं है ना, इसका स्ट्रीम का इलाज कर देंगे, आप लोग बस रेगुलरली आते रहो, इस स्ट्रीम का इलाज कुछ ना कुछ तो कर ही देंगे, ठीक है। चलो तो ये हो गई यार न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की ये बात हो गई। नेक्स्ट कौन सी रिएक्शन बोल रहा है? एलिमिनेशन रिएक्शन। जब छोटा मॉलिक्यूल निकलता है, कोई छोटा मॉलिक्यूल निकलता है तो उसको हम लोग बोलते हैं एलिमिनेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे देखो ये हाइड्रोजन निकलता है और ये हेलोजन निकलता है, और इन दोनों के बीच में क्या आ जाता है? डबल बॉन्ड। तो ये कौन सी रिएक्शन है? एलिमिनेशन रिएक्शन है। और इसको देखो बीटा एलिमिनेशन बोलते हैं। बीटा एलिमिनेशन क्यों बोलते हैं? क्योंकि देखो आपका ये हो रहा है सी एच टू इधर जैसे हेलो, इधर जैसे हाइड्रोजन है, सी एच टू इधर जैसे हेलोजन है, तो जिससे हेलोजन जुड़ा हुआ है इस वाले कार्बन को क्या बोलते हैं? अल्फा, इसको क्या बोलते हैं? बीटा। तो जो आपका हाइड्रोजन और हेलोजन निकल रहा है वो पास पास वाले एटम से निकल रहे हैं, हाइड्रोजन और हेलोजन पास पास वाले एटम से निकल रहे हैं, तो इसको हम इसलिए क्या बोलते हैं? बीटा एलिमिनेशन। क्या बोलते हैं? बीटा एलिमिनेशन, क्योंकि जो हाइड्रोजन और हेलोजन निकल रहे हैं वो पास पास वाले से निकल रहे हैं, तो इसलिए हम उसे बोलते हैं बीटा एलिमिनेशन, ठीक है। अच्छा अब देखो यहां पे ये बोल रहा है, ये ये सेटजेफ प्रोडक्ट की बात कर रहा है, देखो सेटजेफ प्रोडक्ट की बात कर रहा है। जैसे देखना है यहाँ पे ध्यान, ये रहा आपका हेलोजन, तो ये वाला कार्बन कौन सा हो गया? अल्फा, जिससे भी हेलोजन जुड़ा होता है वो कौन सा हो जाता है? अल्फा हो जाता है। अब बताओ बीटा कौन कौन है? ये भी बीटा है, इसको बीटा वन बोल दूंगा, ये भी बीटा है, इसको बोल दूंगा बीटा टू। अगर आपने हाइड्रोजन बीटा टू से निकाला तो देखो यहां पे क्या डबल बॉन्ड आ गया। अगर आपने हाइड्रोजन बीटा वन से निकाला तो यहां पे डबल बॉन्ड आ गया। अब बताओ ज्यादा स्टेबल एल्कीन कौन सी है, ये बताइए, ज्यादा स्टेबल एल्कीन कौन सी है, ज्यादा स्टेबल एल्कीन कौन सी है ये बताओ जरा, कौन सी एल्कीन ज्यादा स्टेबल है? ये ज्यादा स्टेबल है, this is more stable, this is more stable. और अगर ये ज्यादा स्टेबल है तो आपका ये मेजर बनता है, और इसी को ही क्या बोला जाता है? सेटजेफ बोला जाता है। इसी को ही क्या बोला जाता है? सेटजेफ बोला जाता है, ठीक है। जो मेजर बनता है वो सेटजेफ बनेगा। क्लियर है? ठीक है भैया, स्ट्रीम का तो कुछ करना पड़ेगा ना, स्ट्रीम का तो कुछ करना पड़ेगा, करते हैं कुछ यार, है ना, कुछ करते हैं, ठीक है। <clears throat> बढ़ जाएं आगे, थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में एक बार।
बढ़ जाएं आगे। <clears throat> हाँ जी बिल्कुल, ऑलराइट। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट बोल रहा है रिएक्शन विद मेटल्स भी होती है, जैसे ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड बनते हैं। ये रहा आपका हेलो एल्केन, इसमें आपने Mg डाला और ड्राई ईथर रखा आपने, तो ये क्या बन जाता है, ग्रिग्नार्ड बन जाता है। इसको हम लोग और क्या लिखते हैं, आर एम जी एक्स भी लिखते हैं ना। ग्रिग्नार्ड तो यार पता ही होगा आप लोगों को, आर एम जी एक्स लिखते हैं, ठीक है। बिल्कुल गोविंद करते हैं उसका भी कुछ, बिल्कुल करते हैं, ठीक है। ये रहा आपका आर एम जी एक्स, ये क्या बन जाते हैं, ग्रिग्नार्ड बन जाते हैं। अब इसमें रिएक्टिव हिस्सा क्या होता है, आर माइनस, ये होता है इसका रिएक्टिव पार्ट। जो आर माइनस होता है वो क्या होता है, रिएक्टिव पार्ट होता है। वो क्या होता है, रिएक्टिव पार्ट होता है, ठीक है। जो आर माइनस होता है वो आपका रिएक्टिव पार्ट होता है। अब देखो क्या हो रहा है, जैसे आप ग्रिग्नार्ड की रिएक्शन करा रहे हो पानी के साथ, तो पानी में कौन है, H plus है। पानी के पास क्या है, H plus. Grignard के पास क्या है, आर माइनस. तो ये आर माइनस और H plus जुड़ जाते हैं, देखो क्या बन जाता है, आर एच बन जाता है। क्या बन जाता है, आर एच बन जाता है, ठीक है, ये ठीक है। चलो और देखो, जैसे अब बात कर रहा है वुड्स की, तो वुड्स तो हमें पता है यार, आपने वुड्स तो हाइड्रोकार्बन में भी देखा था। हेलो एल्केन ले लिया, सोडियम ले लेते हैं और ईथर आप ले लेते हो, ड्राई ईथर आप ले लेते हो सॉल्वेंट की तरह, तो ये क्या बन जाते हैं आपके आ, एल्केन बन जाते हैं, ठीक है। देखो ये बोल रहा है यूनिट थर्टीन क्लास इलेवेंथ में पढ़ रखा है ये चीज, पढ़ा है ना, बताओ पढ़ा है या नहीं पढ़ा है ये चीज, है ना। ये तो एनसीईआरटी में भी कवर करवा रखा है मैंने आपको, ठीक है। चलो देखो और देखो यार, और बोल रहा है nucleophilic substitution reaction aryl halide पे। अब देखो यार फटाफट फटाफट कंप्लीट करते हैं, ज्यादा कुछ बचा नहीं है। यहाँ पे ये देखो, ये यहाँ पे चार रीजन दे रखे हैं, देखो क्या बोल रहा है यहाँ पे, ध्यान से सुनना है। Aryl halide are extremely less reactive towards nucleophilic substitution reaction. अगर हम लोग, ध्यान से सुनना, अगर हम लोग हेलो एल्केन, कौन कौन, हेलो एल्केन और हेलो एरीन को कंपेयर करें टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो हेलो एरीन की रिएक्टिविटी कम रहती है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? तो देखो उसके अलग अलग पॉइंट बता रखे हैं। एक तो बोल रहा है रेजोनेंस इफेक्ट, एक बोल रहा है रेजोनेंस इफेक्ट। क्या बोल रहा है, जैसे देखो जो कार्बन और क्लोरीन का बॉन्ड है उसमें पार्शियल डबल बॉन्ड आ जाता है। रेजोनेंस के चक्कर में क्या आ जाएगा, देखो डबल बॉन्ड आ रहा है ना, तो हाइब्रिड बनाओगे तो यहाँ क्या आएगा, पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आएगा। तो इसको तोड़ना क्या होता है, मुश्किल होता है। इसको तोड़ना मुश्किल होता है तो ये लेस रिएक्टिव हो जाता है। एक पॉइंट ये हो गया, लेस रिएक्टिविटी के रीजन बता रखे हैं इसने। पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा पॉइंट देखो क्या बोल रहा है, difference in hybridization of a carbon atom in C X. जैसे आपका जो हेलो एरीन है उसमें sp2 hybridisation है, हेलो एल्केन है उसमें कौन है, sp3। अब बताओ ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन होता है, sp2 वाला ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है एज कंपेयर टू, तो अगर आप इस X और इस sp2 वाले कार्बन में डिफरेंस निकालो और X और sp3 वाले कार्बन में डिफरेंस निकालो, तो ये वाला बॉन्ड ज्यादा पोलर होता है, मोर पोलर। यहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज्यादा है क्योंकि sp3 कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और हेलोजन तो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है ही यार, तो यहां पे क्या रहता है, ज्यादा पोलैरिटी रहती है, तो अटैक फास्ट रहता है, अटैक फास्ट रहता है। अच्छा और देखो इनस्टेबिलिटी ऑफ फिनाइल कटायन बोल रहा है, इनस्टेबिलिटी ऑफ फिनाइल कटायन, जैसे अगर आपका ये है, देखना है यहाँ पे, ठीक है, ये रहा आपका हेलोजन, अगर आप इससे सपोज करो इसमें कन्वर्ट कर देते हो, हेलोजन बाहर निकाल देते हो और आप ऐसा कर देते हो, इधर प्लस बना देते हो, तो इसकी स्टेबिलिटी बहुत कम होती है, इस कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी बहुत कम होती है, इसलिए ये वाला भी ये अटैक नहीं करता है। अलग अलग रीजन बता रखे हैं इसने। और क्या बोल रहा है, because of the possible repulsion it is less likely for the electron rich nucleophile to approach the electron rich arenes. मतलब जैसे ये कौन है, यहाँ पे कौन पाई, पाई बॉन्ड है ना आपके, तीन तीन पाई बॉन्ड है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, तो जो न्यूक्लियोफाइल आता है Nu माइनस, इन दोनों के बीच में क्या होता है, रिपल्शन होता है, तो इसलिए भी रिएक्टिविटी कम है। ये चार रीजन है, इसको ध्यान रखिएगा, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन देखो फिर भी यार इसने कुछ ना कुछ करके रिएक्शन करवा दी है। जैसे आपने NaOH लिया और आपने ड्रास्टिक कंडीशन ली, पहले तो यार ये बोल दिया कि रिएक्शन कराना मुश्किल है, लेकिन रिएक्शन करा, कराई जा सकती है जब आप बहुत ड्रास्टिक कंडीशन ले लेते हो, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर, तो देखो रिएक्शन हो गई, Cl निकल गया, OH जुड़ गया। अब यहाँ पे देखो आप इसने NO2 ग्रुप लगाते जा रहा है, एक NO2 ग्रुप लगाया, दो NO2 ग्रुप लगाए, तो देखो 443 केल्विन से 368 केल्विन पे आ गया, मतलब ड्रास्टिक कंडीशन कम हो गई। अगर आपको ड्रास्टिक कंडीशंस कम करनी है तो आप इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स लगा दीजिए, NO2 वाले ग्रुप। जैसे अभी देखो इसने सपोज करो तीन लगा दिए, तीन NO2 ग्रुप लगा दिए, तो आपका वार्म वाटर से ही काम हो जाता है, क्योंकि NO2 ग्रुप क्या करता है, इंटरमीडिएट को स्टेबल करता है, इंटरमीडिएट को स्टेबल करता है तो रिएक्टिविटी बढ़ जाती है, आराम से होने लग जाती है रिएक्शन, रिएक्शन बड़े प्यार से होने लग जाती है। अच्छा ये चीज तो आप समझते हैं कि जो भी आपका रेजोनेंस होता है वो सिर्फ और सिर्फ ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे होता है, मेटा पोजीशन पे आपका रेजोनेंस नहीं होता है। देखो यही बोल रहा है, no effect on reactivity of haloalkenes if observed by the presence of electron withdrawing group on meta group पे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ऑर्थो और पैरा पे ही फर्क पड़ता है, क्योंकि रेजोनेंस सिर्फ और सिर्फ ऑर्थो और पैरा पे ही लगता है, मेटा पे नहीं लगता है। इसका आइडिया है ना हमें, इसका आइडिया है, करेक्ट। मेटा पे आपका रेजोनेंस काम नहीं करता है, ना ही हाइपर कॉन्जुगेशन काम करता है, सिर्फ ऑर्थो और पैरा पे ही करते हैं। और यही सारी चीजें इसने यहाँ पे समझा रखी है। ये जो समझा, इससे घबराना नहीं है, बच्चे से घबरा जाते हैं, घबराना नहीं है। ये क्या बस बोलना चाह रहा है कि ऑर्थो और पैरा पे काम नहीं करेगा, सिर्फ और, सॉरी ऑर्थो और पैरा पे काम करेगा, मेटा पे काम नहीं करता है, मेटा पे काम नहीं करता है।
ठीक है, ये चीज यहां तक सही है। ऑलराइट, देखो यही बोल रहा है, can you think why does NO2 group show its effect only at ortho and para position and why not at meta position? क्योंकि मेटा पोजीशन पे रेजोनेंस काम ही नहीं करता है मेरे भाई, रेजोनेंस काम ही नहीं करता है मेटा पे, रेजोनेंस सिर्फ ऑर्थो और पैरा पे ही काम करता है, इसलिए ऑर्थो और पैरा पे ही लगाना बेस्ट है उसको, मेटा पे लगाओगे तो कोई भी फर्क नहीं आएगा। ठीक है, अच्छा इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है एक आपकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ध्यान से सुनना। Halogen atom besides slightly deactivating is ortho and para directing. क्यों ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग क्यों है? जो आपका हेलोजन है ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग क्यों है? क्योंकि वो क्या दिखाता है आपका प्लस are दिखाता है। ये क्या दिखाता है? प्लस are दिखाता है। प्लस are के दिखाने के चलते ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाती है, तो it is ortho and para directing. लेकिन ये साथ साथ में क्या दिखाते हैं? माइनस आई भी दिखाते हैं, तो माइनस आई के चलते ये डीएक्टिवेटिंग हो जाते हैं, ये डीएक्टिवेटिंग हो जाते हैं। तो ये हेलोजन एक एक्सेप्शन है, हेलोजन एक एक्सेप्शन है कि they are deactivating also as well as ortho para directing also. ठीक है, तो देखो यही चीज दिखा रहा है। जैसे देखो सीएल था तो देखो कहां गया, पैरा पे गया और ऑर्थो पे गया। अच्छा ये बता सकता है कोई कि यही मेजर क्यों है, पैरा वाला मेजर क्यों है? कोई ये बता सकता है चैट सेक्शन पे? बताओ। बस हम लोग ऑलमोस्ट एंड पे आ चुके हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा साथ और बनाए रखो। पैरा वाला मेजर क्यों है, कोई ये बता सकता है? <clears throat> क्यों मेजर होता है पैरा वाला? क्योंकि बच्चा अगर हम जैसे ऑर्थो और पैरा को कंपेयर करें, देखो ऑर्थो पे डेल, एक सेकेंड, या रबर या इरेजर, इसको हटाओ। ऑर्थो पे आपका, ऑर्थो पे आपका डेल नेगेटिव है, यहां पे भी डेल नेगेटिव है, पैरा पे भी डेल नेगेटिव है, ठीक है। लेकिन माइनस आई के चलते, ध्यान से सुनना है, माइनस आई के चलते हेलोजन माइनस आई भी तो दिखाता है, प्लस are के, प्लस are तो दिखाता ही दिखाता है, प्लस are के चलते ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे तो उसके बढ़िया तरीके से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ गई, लेकिन माइनस आई के चलते वो ऑर्थो से खींच लेगा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, पैरा से इतनी नहीं खींच पाएगा क्योंकि पैरा क्या है, दूर है, लेकिन ऑर्थो तो पास में है ना, ऑर्थो से खींच लेगा ज्यादा। यस, इंडक्टिव का इफेक्ट, माइनस आई का इफेक्ट ऑर्थो पे ज्यादा होगा, पैरा पे कम होगा, तो पैरा पे कंपैरेटिवली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा रहेगी, ऑर्थो पे कम रहेगी, इसलिए मेजर क्या है, पैरा वाला है, पैरा वाला मेजर बना है। देखो सब में ही पैरा मेजर बना है, देखो सब में ही पैरा मेजर बना है, क्यों? क्योंकि पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी फिर भी ज्यादा है।
है ना। ऑर्थो पे माइनस आई के चलते इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम हो गई, उसने क्या करा, खींच लिया। क्लियर है? देखो सब जगह पैरा बन रहे हैं, सब जगह मेजर क्या बन रहे हैं, पैरा बन रहे हैं, देख रहे हो। क्योंकि अगर आप ऑर्थो और पैरा को कंपेयर करो तो पैरा, यहां पे लिख लो चाहो तो, para has more electron density as compared to, as compared to ortho, ठीक है, क्लियर है, सही है। चलो और देखो, अच्छा अब यार ये रिएक्शन दिखा रखी है, reaction with metals, Wurtz Fittig दिखा रखी है। ये रहा, ये रहा आपका हेलो एरीन, ये रहा आपका हेलो एल्केन। कुछ नहीं, यहां से एक ये फ्री रेडिकल बना देना, देखो ये एक फ्री रेडिकल हो गया, एक आपका आर डॉट फ्री रेडिकल होगा, दोनों को जोड़ देना तो देखो ये क्या बन गया, ये बन गया, ये बन गया, ठीक है। ऐसे ही अगर इसके दो मॉलिक्यूल्स ले लिए तो आपका ये फ्री रेडिकल बन जाएगा, देखना ये फ्री, हेलोजन हटाओ फ्री रेडिकल बनाओ, हेलोजन हटाओ फ्री रेडिकल बनाओ, ये आपके दो फ्री रेडिकल बन गए और दोनों को इसने जोड़ दिया तो देखो बाइफिनाइल बन गया, दोनों को इसने जोड़ दिया। करेक्ट है, सही है, ऑलराइट, चलो ठीक है। बस अब यार कुछ नहीं है, पॉलीहेलोजन कंपाउंड्स हैं, इसमें कुछ नहीं यार, हल्के फुल्के यूजेस देखने हम लोगों को। देखो जैसे यार डाइक्लोरोमीथेन है, is widely used as a solvent as a paint remover. तो लड़कियों ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम की चीज़ है, ठीक है। इसको आज ही जाकर, आज ही जाना है और मार्केट में जाके खरीदना है, ठीक है। आज तो रात हो गई है, कल ही जाके हमको ये चीज़ परचेज करनी है, ठीक है। अच्छा और देखो इन सब में आपको यूजेस बता रखे हैं, जैसे देखो केमिकली क्लोरोफॉर्म, देखो अब यहाँ पे देखो बोल रहा है chloroform is employed as a solvent for fats, alcohol, iodine and other substances. देखो क्या बोल, स्ट्रीम बहुत परेशान कर रही है इसको यार, इसको दिखाते हैं ना, कुछ इंटरनेट का इशू आ रहा है, इसको कुछ ना कुछ दिखाते हैं। सही चल रहा है? एक बार थम्स अप दे दो, एक बार थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में, एक बार चैट सेक्शन में थम्स अप दे दीजिए। हाँ जी, है ना, यस यस यार, इसको इसको करवा देंगे, ठीक है ना। अब ये वाला चैप्टर तो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर इसको कुछ न, कुछ इसका इलाज कर देंगे स्ट्रीम का, वो टेंशन नहीं लो आप लोग, ठीक है। हाँ तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, क्लोरोफॉर्म का मेन यूज क्या बोल रहा है, is in the production of freon reagent. भाई गलत है ये, मेन यूज क्या होता है, मेन यूज इसका होता था नाइनटीन एटीज़ में, जब भैया बॉलीवुड की फिल्में बनती थी, विलेन क्या करता था, हैं, विलेन क्या करता था, क्लोरोफॉर्म लेके आता था, हमारी जो सीधी सी हीरोइन होती थी उसको कर लेता था, है ना। तो मेन यूज भैया उसका वो है, ठीक है। यहाँ पे गड़बड़ लिखा हुआ है, भाई ने अभी एट्टीज़ की मूवी देखी नहीं है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें दे रखी हैं। इधर आपको ये रिएक्शन बता रखी है क्लोरोफॉर्म की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन लाइट में, तो फॉस्जीन बन जा रहा है। क्या बन जा रहा है, फॉस्जीन बन जा रहा है। यार ये तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, परेशान हो गए यार ये तो हम हैं। कल हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स लेंगे, ठीक है। एक बार बस यार इसके यूजेस देख लेना, अब ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, ठीक है। यूजेस देख लेना और ये चीज़ देख लीजिएगा, डीडीटी का स्ट्रक्चर देख लेना यार। डीडीटी हमें पता है एग्रीकल्चर में यूज होता है, इस डीडीटी का बस आप लोग स्ट्रक्चर देख लीजिएगा, बाकी चैप्टर खत्म है ना। अब ये स्ट्रीम दिक्कत दे रही है तो इसका कुछ इलाज कराते हैं, एक बार बस डीडीटी का स्ट्रक्चर देख लेना, ठीक है। चलो कल यार हम लोग अल्कोहल फिनॉल ईथर कर लेते हैं और इस स्ट्रीम को भी सही कर लूंगा यार मैं ना, आप स्ट्रीम की टेंशन नहीं लीजिए, स्ट्रीम का भी हम लोग कुछ ना कुछ इलाज बिठा लेते हैं, स्ट्रीम का कुछ हम लोग इलाज बिठा लेते हैं, ठीक है। ऐसे ही यार एक एक करके चैप्टर निपटा लेंगे और ऑर्गेनिक भी यार हम लोग जल्दी स्टार्ट कर लेंगे। ऑर्गेनिक का मैंने जैसे आपको प्रॉमिस करा है, वन शॉट के थ्रू आपको ऑर्गेनिक मैं पढ़ा दूंगा, है ना। और इस चीज़ का यार I am extremely sorry कि यार आज जो ये स्ट्रीम ने दिक्कत करी है, इसका यार मैं पूरा ही कोशिश करूँगा, है ना। क्या होता है यार वो स्मूथ नहीं रहता है तो मज़ा नहीं आता यार, है ना, है ना। मतलब आपका भी यार फिर थोड़ा टाइम वेस्ट हो, मेरे को भी फील नहीं आया, बीच बीच में हमको स्ट्रीम देखनी पड़े, तो उसके लिए यार I am extremely sorry. उस चीज़ को हम लोग सही कर दूंगा मैं, उसकी टेंशन नहीं लो। बस अभी अभी यार मेन मोटो, अभी हमारा मेन मोटो क्या है, नौ बजे आके हमको क्लास अटेंड करनी है, ठीक है। मेन मोटो ये रखिए, स्ट्रीम सही होना, ये सब आपके एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं, ये आप टेंशन नहीं लो, इसको हम लोग सही कर देंगे, इसको मैं सही कर दूंगा, ठीक है। एक बार थम्सअप दे दो, थम्सअप दे दीजिए एक बार यार, थम्सअप दे दो एक बार यार।
है ना। हाँ इसको सही कर देंगे, ठीक है, वो मेरी टेंशन है ना, वो आप लोग, आप लोग बस एक बार, आप लोग बस पढ़ो, है ना। ज़्यादातर चैप्टर तो यार अच्छे से कर ही लिया, बस दो, दो, एक दो बार यार स्ट्रीम हो गई थी तो उधर थोड़ी सी दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं उसे, है ना, उसे रिजॉल्व कर लेंगे। बिल्कुल पेपर फोड़ना है ढंग से यार, पढ़ते रहो, 9 बजे आते रहो, ऐसे ही एक एक करके NCERT पढ़ा देंगे आप लोगों को पूरा। और ऑर्गेनिक भी यार मैं आपको वन शॉट लेना स्टार्ट कर दूंगा अभी, ऑर्गेनिक भी आपके वन शॉट लेना स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है। रफीकुल वो कॉमन नेमिंग है, उस कॉमन नेमिंग में इतना ध्यान मत दो, कॉमन नेमिंग होती है वो, ठीक है। चलो फिर कल मिलते हैं 9 बजे, है ना।